हेलो प्यारे बच्चों, बेटा कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब होंगे मस्त और तंदुरुस्त। तो मैं कुंदन कुमार शर्मा फिर से स्वागत करता हूं बेटा Magnet Brains Hindi Medium चैनल में। तो विद्यार्थियों, आज हम कक्षा बारहवीं के गणित में सांतत्य एवं अवकलनीयता में अस्पष्ट फलनों का अवकलन करने वाले थे, उसमें भी आज हम पार्ट टू लेके आए हैं। मतलब पार्ट वन हो चुका है, तो जल्दी जाओ, पहले तो पार्ट वन देख के आइए और फिर पार्ट टू में उसके बहुत सारे क्वेश्चन हम लगाने वाले हैं। तो विद्यार्थियों चिंता की बात नहीं है, जल्दी से पेन कॉपी उठा लीजिए और मेरे साथ सवाल शुरू कर लीजिए बेटा। तो पहला सवाल देखिए सर क्या होने वाला है। तो पहला सवाल रहा इतना बढ़िया सा कि x की पावर पांच प्लस y की पावर पांच प्लस पांच का मल्टीप्लाई में x और y का फिर से गुणन है और माइनस का फोर इक्वल टू जीरो है। तो ध्यान दीजिएगा क्या इसका अवकलन होगा। तो ध्यान दीजिए बेटा, जब भी अस्पष्ट फलनों का अवकलन होता है तो हम क्या करते हैं, हर एक टर्म में, हर एक पद में differentiation करते हैं या अवकलन करते हैं। ध्यान दीजिएगा, तो ये जो आपका सवाल है x की पावर पांच प्लस y की पावर पांच plus five times of x y है ना, माइनस का चार बराबर शून्य। अब मैं आपको एक बात बताता हूं कि यहां पे आप फटाक से लिख लो कि दोनों तरफ अवकलन करने पर तो कितना हो जाएगा बेटा, यहां पे भी differentiation, यहां पे भी differentiation करना पड़ेगा, इस पद में भी differentiation करना पड़ेगा और इस पद में भी differentiation करना पड़ेगा। अब आगे, अच्छा जीरो में भी कर लो, ऐसा कुछ नहीं बेटा, क्या बात है, ये लो ये लो, यहां जीरो में भी differentiation कर लो, खुश, इक्वल टू, ऐसा कुछ नहीं है, जहां मन करे वहां हर एक पद में आपको क्या करना है, अवकलन करना है। क्या करना है बेटा, अवकलन करना है, ठीक है, ओके। अब सुनिएगा, इसको लिखिएगा क्या पहले बताइए, सभी पदों का अवकलन करने पर, सभी पदों का अवकलन, अवकलन करने पर खत्म। अब differentiation कर दो एकदम नॉर्मल। सुनो बेटा, x की पावर पांच का फाइव, x की पावर फोर प्लस y की पावर फाइव का फाइव, y की पावर फोर, लेकिन y खुद एक फंक्शन होता है x का, तो चेन रूल लग जाएगा बेटा, तो डिफरेंशिएशन ऑफ y फिर से लग जाएगा, तो dy upon dx plus, अब यहां पांच बाहर, x को छोड़ेंगे तो y का differentiation dy by dx plus y को छोड़ देंगे तो x का differentiation वन, तो बहुत टफ है नहीं। अब आगे माइनस चार का differentiation जीरो और जीरो का differentiation जीरो। अब आगे विद्यार्थियों, फाइव एक्स की पावर चार प्लस फाइव बाई की पावर चार कितना, dy upon dx plus का फाइव एक्स dy upon d x plus का फाइव वाई बराबर शून्य। अब एक बात बताता हूं, सुनो, बड़ा इतना प्यारा चीज है ना बेटा। देखो विद्यार्थियों, यहां जहां जहां dy by D x हो ना, आप कॉमन ले लो, dy by d x common ले लो, क्योंकि dy by d x अकेले निकालना है। देखो सवाल में पूछा गया बेटा कि dy by d x का मान ज्ञात करो, आप भी करके दे रहे हैं, उसमें क्या है, ये लीजिए। तो फाइव वाई की power four d y upon d x मैंने यहां लिखा, ये वाला प्लस का five x d y upon d x यहां लिखा बेटा, और ये फाइव एक्स की पावर फोर इधर ले जाओ, फाइव एक्स की पावर फोर इधर, तो कैसा माइनस, मिस्टेक ना हो जाए, ध्यान दो, साइन चेंज करने में बड़ी इशू आ जाती है कभी कभी। क्या होता है कि हम मैथ्स में तो एक्सपर्ट होते हैं हम लोग, लेकिन क्या होता है कि ये नॉर्मल सी चीज करते टाइम मिस्टेक कर देते। तो ये छोटी छोटी सावधानियों को एकदम ध्यान में रखना है ताकि एक भी गलती नहीं होता। अब फाइव बाई इधर जाएगा बेटा माइनस फाइव बाई। अब सुनो क्या कॉमन लिया जा सकता है, इन दोनों में से पांच कॉमन ले सकते हैं और इन दोनों में से माइनस पांच कॉमन ले सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, इक्वल टू के इधर पांच five d y by d x बाहर ले सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं। आइए, तो यहां क्या बचने वाला है, यहां बचेगा बेटा y की पावर चार, y की पावर चार, और यहां क्या बचने वाला था बताइए, फाइव एक्स में से पांच बाहर तो सिर्फ x बचेगा बेटा, प्लस x। एक बार और चेक कर ले, dy by D x और पांच जाने के बाद y की पावर चार और x बचेगा। अब इन दोनों में से माइनस पांच बाहर ले आओ तो x की पावर चार प्लस वाई, माइनस पांच बाहर तो x की पावर चार प्लस वाई। सही है एकदम, कोई दिक्कत तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, dy by D x अगर यहीं रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस पांच माइनस पांच। अब ये कितना हो जाएगा, x की पावर चार प्लस वाई के होल अपॉन में कितना बेटा, पांच और कितना, y की पावर चार प्लस x। तो इससे ज्यादा अच्छा बात और क्या हो सकता है, बाई पांच से पांच काट दो तो लो भाई साहब d y by d x बराबर कितना, माइनस एक्स की पावर चार प्लस का वाई होल अपॉन में कितना बेटा, वाई की पावर चार प्लस का एक्स। इससे बढ़िया चीज और क्या हो सकती है। तो बहुत ही अच्छी चीज है, बहुत ही सुंदर चीज है, तो चिंता करने की बात नहीं है। जल्दी चलेंगे हम अब अगले सवाल की तरफ। तो जल्दी से नोट कर लीजिए बेटा, पूरी स्क्रीन है आपके सामने, स्क्रीन रिकॉर्ड कर लीजिएगा चाहे स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला मासूम सा सवाल क्या होने वाला है, ये देखो, ओहो क्या बात है। तो सवाल थोड़ा बड़ा दिख रहा है, ए एक्स स्क्वायर प्लस का two h x y plus का बी वाई स्क्वायर प्लस का टू जी एक्स प्लस का टू एफ वाई प्लस का कांस्टेंट बराबर जीरो। सवाल काफी अच्छा है, तो चिंता की बात नहीं है। हमें क्या करना है, हर एक पद में क्या करना है बेटा, अवकलन लेने पर सभी पदों में सभी पदों पर, सभी पदों को अवकलित करने पर, अवकलित करने पर, अब सभी पद को अगर अवकलित कर देंगे तो क्या मिलेगा बेटा, क्या मिलने वाला है बताओ? ए एक्स स्क्वायर प्लस का टू एच एक्स वाई प्लस का बी वाई स्क्वायर प्लस का टू जी एक्स प्लस का टू एफ वाई प्लस का कांस्टेंट बराबर जीरो। आपको क्या करना है, सभी पद को अवकलित करना है। तो सवाल मैंने सेम टू सेम लिख दिया, अब अवकलन करना है। आइए कैसे करेंगे, तो differentiation इसका भी, हाँ जी बिल्कुल, फिर इसका भी differentiation बिल्कुल, और इस तीसरे टर्म्स का भी differentiation, चौथे टर्म का भी differentiation, फिर कितना, ये पांचवें टर्म का भी differentiation है ना, ब्रैकेट लगा दीजिएगा बस आप, ये लीजिए, ओके। अब ये पांचवें टर्म, छठे टर्म, सबका जो भी आपका टर्म है तो उसका भी अवकलन, और इधर जीरो है, ये लीजिए भाई साहब, इस मासूम को क्यों छोड़ना, इसको भी डिफरेंशिएट कर दो। तो वैसे जीरो का differentiation कितना, जीरो, तो चिंता की बात है ही नहीं, है ना। अब आगे जल्दी फटाफट देखो बेटा, ए बाहर एक्स स्क्वायर का differentiation कितना बेटा, टू एक्स प्लस का टू एच बाहर, टू एच ये वाला बाहर क्योंकि कांस्टेंट है, दो भी कांस्टेंट है, एच भी कांस्टेंट है। अब एक्स इंटू वाई, ध्यान दो, एक्स को छोड़ेंगे तो dy by d x y का differentiation प्लस वाई को छोड़ेंगे तो एक्स का differentiation वन प्लस बी बाहर, अब वाई स्क्वायर बराबर कितना, टू वाई, और वाई का चेन रूल से फिर से कितना, dy upon d x, ये हुई ना बात, प्लस का टू जी कांस्टेंट है, एक्स का differentiation वन हो जाएगा, तो चिंता की बात नहीं है। अब आगे टू थोड़ा सा ऐसा प्यार से लिख देते हैं, प्लस का टू एफ फिर से कांस्टेंट, वाई का differentiation dy upon d x, अब आगे प्लस सी का कांस्टेंट शून्य बराबर शून्य। देखा, अब आगे देखो कि कहां dy by D x लगा हुआ है। अब आगे एक लाइन तो पहले एक काम करता हूं, सुनो, इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूं, टू ए एक्स प्लस का टू एच है, टू एच मल्टीप्लाई में तो टू एच इंटू एक्स, तो two h x d y upon d x plus कितना बेटा, टू एच वाई प्लस का टू बी वाई D y upon d x plus का टू जी प्लस का two f d y upon d x बराबर शून्य। बहुत टफ है नहीं। अब आगे तो सुनिएगा ध्यान से, ये पहला पद हुआ, ये दूसरा पद हुआ, अब ये तीसरा पद हुआ। अब ये तीनों पदों में dy by D x है, बाकी के तीन पद आपके सामान्य हैं, तो सामान्य पदों को आप जीरो से पक्षांतर कर दें, यानी कि उसके राइट हैंड साइड में लेके चले जाएं, और इन तीनों टर्म्स में से अब dy by d x common ले लो, और अगली बार क्या बचेगा, एकदम मासूम सा। तो जल्दी से देखिएगा, अगर आप चाहें तो ये नोट कर लीजिएगा, और हम लोग एक काम कर सकते हैं कि इसको नीचे कॉमन ले तो सकते हैं, है ना। थोड़ा छोटा कर देता हूं बस, ये जो नीचे ज्यादा हो गया ना, ये लो, खुश, ये लो जगह बचा दी भाई आपकी मैंने। अब आगे तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, dy upon d x अगर आप कॉमन ले लें किन तीन टर्मों में से, पहले टर्म में से तो टू एच एक्स, अच्छा टू टू और टू इनमें भी कॉमन है, तो दो बाहर भी ले लेता हूं मैं, दो और dy by D x बाहर ले लो तो एच एक्स, वाह क्या बात है, बड़ी सुंदर बात। इसमें से कितना बी वाई, बी वाई, अब आगे सुनो ध्यान से, इसमें से कितना टू बाहर, तो सिर्फ एफ बचेगा। अब बाकी चीजों को पक्षांतरित कर दो उस साइड, तो कितना हो जाएगा बेटा two a x two h y plus का टू जी। तो ध्यान दीजिए सब इधर अगर जाएंगे और उसमें से माइनस टू ए एक्स हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा बेटा माइनस टू एच वाई, अब प्लस का टू जी। इजी है, बहुत ज्यादा इजी सवाल है। अब मैं चाहता हूं कि इसमें से dy by D x अगर बाहर ले लेंगे तो ये अगले टर्म्स के डिवीजन में होगा, लेकिन एक स्मार्टनेस वाली बात देखो, सब में दो कॉमन है, दो बाहर ले लो और इस दो से दो कैंसिल आउट कर देंगे, वाह ये एकदम खत्म ही हो जाएगा। तो हमें अगले स्क्रीन की जरूरत पड़ेगी, या आप थोड़ा सा परमिशन दें तो हम यहां पे लिखने की कोशिश कर सकते हैं, है ना, कर तो सकते हैं भाई। तो अगर आप बोलें तो लिख लेते हैं। और एक बात और बताता हूं मैं, जगह तो बचाने का चीज है भाई, जगह का क्या है, एकदम बड़ी मासूम सी जगह होती है भाई, है ना। ये लीजिए बन गई जगह। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आप मुझे कह दें तो इसी चीज को मैं यहां पे लिख दूं, इतनी जगह बहुत है, लिख दें, हाँ जी लिख देते हैं। तो dy by D x कितना प्यारा विद्यार्थी, तो two times of dy by d x multiply में कितना h x b by f, h x plus का b by b by plus का एफ।
बराबर कितना, माइनस टू बाहर ले लो, माइनस टू बाहर ले लो आप, तो क्या बच जाएगा a x h y, h y plus का जी। आई बात समझ में? अब मुझे एक बात बताओ, अब कोई समस्या दिख रही है क्या इसमें? भाई दो से दो कैंसिल आउट कर देना, और ये आपका प्यारा सा dy by D x कितना, तो पहले दो से दो आप हटा दो डायरेक्ट, तो बचेगा कितना, minus of a x plus का एच वाई। एक मिनट, एक साइन का गलती हुआ होगा, अगर माइनस साइन बाहर लिया है ना तो प्लस का जी कैसे आएगा, ये प्लस हो गया, ये प्लस हो गया, तो जी माइनस हो जाएगा आपका, तो ध्यान दीजिएगा जी माइनस हो जाएगा बेटा, और ये जी है, सही है, तो माइनस का जी के अपॉन में ब्रैकेट बंद, सुनो बेटा ये वाला पूरा एच एक्स प्लस का बी वाई प्लस का एफ। क्या बात है, क्या ये बात हमने बहुत सही कही है, एक नंबर बहुत ही ज्यादा सही बात कही है। एक मिनट और पूछना चाह रहा था मैं, छोटी सी बात थी कि ये हमारा प्यारा क्या टू जी निगेटिव में था? नहीं, प्लस में था, प्लस में था। तो ये टू जी वाले भाई साहब इधर गए तो ये निगेटिव क्यों नहीं हुए, समझे? वही तो मैं समझू, जब माइनस टू बाहर लेंगे तो हमारे टू जी वाले भाई साहब यहां पे जी छोड़ के जाएंगे। आय शाबाश, तो कोई बात नहीं, बहुत चिंता की बात नहीं है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से सवाल नंबर बारह कर लीजिए, क्योंकि सवाल नंबर बारह के बाद जल्दी से सवाल नंबर तेरह भी तो आएगा। तो जल्दी कॉपी कर लीजिए फटाक से, जल्दी कॉपी करो, दस सेकंड का वक्त है बेटा, है ना, जल्दी करिए। आपने अगर कॉपी कर लिया है तो जल्दी से इस सवाल को हम बेटा मिटा देते हैं। अब मिटाने के बाद अगला सवाल देखिए, बारह के बाद तेरह, वाह, एक्स वाई क्यूब माइनस का x cube p equal to में एक्स है। आके एक काम करते हैं, पहली बात तो ऐसा कर सकते हैं कि सब में से एक्स कॉमन लो और कितना एक्स को मिटा दो, और वो इसलिए क्योंकि क्या होता है कि किसी भी फंक्शन का अगर हम differentiation करते हैं तो हमारा पहला रूल है कि फंक्शन को इजी बना दिया जाए। अगर हमारा सवाल इजी होगा तो हम अवकलित कर देंगे, तो चिंता नहीं करना बेटा। सबसे पहले एक्स बाहर लीजिएगा, एक्स बाहर लेंगे तो y cube minus x square p equal to x हो जाएगा, इजी है। अब आइए अगली बार y cube minus x square into p बराबर वन हो जाएगा। अब ये सवाल हुआ, इस सवाल को अगर अवकलित किया जाए, क्या किया जाए, अवकलित किया जाए, तब देखना क्या, दोनों तरफ, दोनों तरफ अवकलन करने पर, दोनों तरफ अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, y cube का differentiation minus differentiation of x square p बराबर differentiation ऑफ वन। खुश? अब आइए y cube बराबर थ्री बाई स्क्वायर कितना, dy upon dx, three y square dy by dx plus minus. अच्छा अब देखिए एक बात बताना चाहता हूं, ऐसा है कि क्या दो लोगों का मल्टीप्लाई है? ओके, तो क्या एक्स स्क्वायर फर्स्ट फंक्शन और पी सेकंड फंक्शन होगा? नहीं बेटा, पी तो कांस्टेंट है ना, अरे कांस्टेंट आ जाएगा बाहर, कांस्टेंट आ जाएगा बाहर, तो ध्यान दीजिएगा कांस्टेंट आ जाएगा पी बाहर, और differentiation किसका, सिर्फ एक्स स्क्वायर का। तो एक्स स्क्वायर का differentiation कितना बताइए, टू एक्स, खत्म। वन फिर से कांस्टेंट है, इसका differentiation शून्य, तो इसका अवकलन जीरो। अब आगे एक ही जगह तो dy by D x है तो कॉमन लेने की जरूरत है नहीं, बाकी सारे टर्म्स को उठा के उधर लेके जाइए। तो देखिए बेटा जी कितना, three y square, three y square d y upon d x, three y square d y by d x बराबर माइनस पी टू एक्स, उठा के इधर ले आइए तो हो जाएगा कितना, पी इंटू टू एक्स, तो टू पी एक्स डायरेक्ट लिख देता हूं बेटा, और माइनस का टर्म से इधर आके प्लस हो जाएगा, तो इतना चिंता की बात नहीं है। अब आगे dy upon D x बराबर टू पी एक्स के अपॉन में थ्री बाई स्क्वायर। बहुत टफ है? बिल्कुल भी नहीं। तो dy by D x बराबर कितना आ गया, टू पी एक्स के अपॉन में थ्री वाई स्क्वायर। तो जल्दी से कॉपी कर लो इस चीज को, बड़ा ही इजी सा सवाल था बेटा। सबसे पहले कितना, एक्स बाई क्यू को आपने क्या किया और माइनस का एक्स क्यू पी बराबर जो एक्स था उसमें क्या किया। तो सबसे पहले एक्स कॉमन लिया, फिर सिंपल बना, अवकलन किया और differentiation लाया। जल्दी चेक करो बेटा, जल्दी। मेरे प्यारे बच्चों, अगर आपने इस सवाल को नोट कर लिया है तब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए कितना बढ़िया है, वाह। X की पावर चार प्लस y की पावर चार इक्वल टू ए स्क्वायर और ब्रैकेट में x इंटू वाई। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्या करना आपको, dy by D x निकालना है। तो जल्दी से इसका अवकलन का मान निकालने के लिए क्या करेंगे, x की पावर चार प्लस y की पावर चार इक्वल टू कितना, ए स्क्वायर एक्स वाई, ऐसा।
तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको एक बात बताता हूं कि ये हमने क्या कर दिया, differentiation, और ये भी हमने कर दिया differentiation, और ये भी कर दिया हमने बेटा differentiation. तो सभी पदों का हमने अवकलन कर लिया। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको एक बात बताना चाहता हूं कि इसका होगा क्या, तो 4x की पावर थ्री प्लस ये कितना बेटा, फोर वाई की पावर थ्री और dy upon d x विद्यार्थियों बराबर ए स्क्वायर और x इंटू वाई। भाई साहब ये किस चीज का differentiation हो जाएगा, तो भाई मल्टीप्लाई का। अब मल्टीप्लाई कैसे मैं बताता हूं, x को छोड़ देंगे यानी कितना, y का differentiation that is the dy by dx, फिर कितना प्लस y को छोड़ देंगे तो differentiation कितना x का बचेगा, तो डायरेक्ट वन लिख दीजिएगा, तो x का differentiation वन। अब आगे बहुत ज्यादा अगर है तो फोर वाई क्यूब प्लस का फोर, अच्छा फोर एक्स क्यूब है ये, फोर एक्स क्यूब प्लस का कितना बेटा फोर वाई क्यूब और dy by D x का मल्टीप्लाई, उसके बाद ए स्क्वायर का मल्टीप्लाई दोनों टर्म्स के साथ, तो a square x d y upon d x कितना d y upon d x plus का ए स्क्वायर वाई। क्या बहुत टफ है? नहीं, बहुत इजी है। अब हम अगली बार क्या करेंगे कि हमारे पास कौन-कौन से पद ऐसे हैं, कौन-कौन से टर्म ऐसे हैं जिसमें dy by dx लगा। आहा, एक यहां पे है और एक यहां पे है, तो दोनों जगह में से हम क्या करेंगे, एक एक पद निकाल लेंगे, है ना, या दोनों पदों को एक तरफ रख लेते हैं अपन। तो four y square four y cube d y upon d x minus a square x dy upon dx equal to a square y, a square y और माइनस का फोर एक्स क्यूब, माइनस का फोर एक्स क्यूब। तो बहुत ज्यादा इजी है या बहुत ज्यादा टफ है? एक बात ध्यान दीजिएगा, सवाल कोई इजी या टफ नहीं होता बेटा, सवाल होता है विद्यार्थियों आपके नॉलेज के ऊपर। अगर आपको स्टेप्स पता है तो आपको चिंता करने की बात ही नहीं। अब आइए देखिएगा दोनों में से क्या कॉमन ले सकते हैं, है ना, क्या कॉमन ले सकते हैं। तो ध्यान दीजिएगा इनमें से dy by dx हम जरूर कॉमन ले सकते हैं विद्यार्थियों। तो dy upon dx, और अगर यहां कॉमन लेंगे तो बच जाएगा फोर वाई क्यूब, चार इंटू वाई का cube, okay, minus a square y minus a square x, ठीक है, okay, equal to a square y, a square y minus four x cube, minus four x cube. तो क्या ये बहुत ज्यादा टफ था? नहीं, ये बिल्कुल टफ नहीं था। अब हमारे पास dy upon dx बराबर क्या लिखना बेटा, तो a square y minus four x cube के डिवीजन में ये पूरा मल्टीपल, यानी कितना फोर वाई क्यूब माइनस का ए स्क्वायर एक्स। तो देख रहे कितना सुंदर सवाल है, तो जल्दी से इस सुंदर सवाल को आप कॉपी कर लीजिए, जल्दी से कॉपी कर लीजिएगा। अब हमने इसको कॉपी कर लिया तो बेटा अब कुछ नहीं कर सकते, जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिए। अब हम चलेंगे अगले सवाल की तरफ और ध्यान दीजिएगा कितना सुंदर आपको उत्तर ये प्राप्त हुआ बेटा, वाह क्या बात है। अब जल्दी से कॉपी कर लीजिएगा। अब कॉपी करने के बाद हम चलेंगे अगले सवाल, यानी सवाल नंबर कौन सा, तो चौदह के बाद सवाल नंबर पंद्रह। देखिए क्या है, tan y बराबर लॉग एक्स। अद्भुत सवाल, क्या है बेटा, tan y बराबर लॉग एक्स। अब अगली बार dy upon D x अगर दोनों तरफ कर लें, कितना d upon D x, कितना दोनों तरफ लेने पर, ठीक है ले लेते हैं दोनों तरफ, दोनों तरफ करने पर या लेने पर, तो क्या हो जाएगा, आइए d upon d x tan y का d upon d x of log x equal to tan y का tan x का differentiation सेक स्क्वायर x, तो tan y का differentiation कितना बेटा, सेक स्क्वायर y। और चूंकि y खुद x का एक फंक्शन होता है इसलिए y का फिर से चेन रूल यानी श्रृंखला नियम से dy upon D x. अब अगला log x का वन अपॉन एक्स। सवाल आप देखेंगे आपको चाहिए था dy upon D x, याद है, हम्म, बराबर कितना विद्यार्थी हो, तो वन अपॉन एक्स पहले से है, सेक स्क्वायर y यहां आ जाएगा इंटू में सेक स्क्वायर y। तो चाहे तो उत्तर यहीं पे लिख लें या आप एक और चीज चाह सकते हैं, और dy upon D x बराबर सेक स्क्वायर y ऊपर जाएगा मल्टीप्लाई में तो कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर ऊपर जाएगा तो कॉस स्क्वायर y के अपॉन में x। तो क्या ये बहुत टफ सवाल है? नहीं, ये बहुत इजी सवाल है बेटा। तो जल्दी से नोट बना लीजिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं तो आपके बहुत काम आने वाले एग्जाम्स में। और जब जब आप परीक्षाएं देंगे, है ना, मिड टर्म वन दो, टर्म टू दो, चाहे प्री बोर्ड दीजिए चाहे फाइनल बोर्ड दीजिए, हमेशा इस तरह के सवाल आपको मिलने वाले हैं। तो ऐसे सवालों को एकदम दिमाग में बिठा लीजिएगा कि किस तरीके से सॉल्व करते हैं। हमेशा आप देखिए कि dy by D x कैसे निकाला जाता है। तो चिंता करने की बात नहीं है, आपने अगर इस मेथड को समझ लिया है तो हम चलते बेटा अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल देखिए पंद्रह के बाद कौन सा है, तो पंद्रह के बाद अगला सवाल मिल जाएगा सोलहवां। वाह, तो y into sec x plus का tan y plus का x इंटू वाई बराबर शून्य। तो कुछ नहीं करना, हर सभी पद जितने भी पद हैं सभी पद में क्या करो बेटा, अवकलन कर दो। तो आइए, तो सभी पदों में अवकलन करने पर क्या करेंगे, सभी पदों का अवकलन करने पर, अवकलन करने पर ठीक है, क्या हो जाएगा, तो y इंटू सेक एक्स है, ओके, प्लस का tan y है, अब प्लस का एक्स वाई है, सही है, बराबर शून्य है, बराबर जीरो है। अब अगर हम इसका अवकलन कर दें, यानी कि d अपॉन डी एक्स कर दें, तो पहले सवाल का, दूसरे सवाल का d अपॉन डी एक्स कर दें और तीसरे सवाल का भी d अपॉन डी एक्स कर दें, तब शून्य का भी अवकलन कर देते हैं। कोई बात नहीं, अगर सभी जगह कर ही रहे हैं तो ये शून्य बेचारे मासूम का क्या छोड़ दें, है कि नहीं। लो भाई, तो कितना हो जाएगा d अपॉन डी एक्स किस चीज का, शून्य का। तो शून्य का differentiation तो वैसे भी शून्य रहना तो कोई अलग से बात नहीं है। आइए अब y इंटू सेक एक्स, ध्यान दीजिएगा, दो लोगों का मल्टीप्लाई का फंक्शन है, तो दो लोगों का मल्टीप्लाई का फंक्शन क्या कहता है आपको कि यदि u इंटू we रह जाए या ऐसा फर्स्ट इंटू सेकंड रह जाए, दो सवाल रह जाए, first function into second function, अगर दोनों का differentiation differentiation करना हो तो क्या करेंगे आप बताइए। अगर क्वेश्चन वन को छोड़ देते हैं, यानी कि वन को अगर छोड़ देते हैं तो differentiation किस चीज का बेटा, सेकंड वाले का, प्लस सेकंड वाले का छोड़ देंगे तब differentiation किसका, फर्स्ट वाले का, है कि नहीं। तो चिंता की बात नहीं है। अब देखो ऐसा सवाल कहां है, y इंटू सेक एक्स, तो y को छोड़ेंगे तब differentiation किस चीज का, सेक एक्स का, प्लस सेक एक्स को छोड़ देंगे तो differentiation किस चीज का, y का। खुश। अब अगला tan y का differentiation, तो tan y का differentiation कितना हो जाता है, सेक स्क्वायर y, और y का फिर से differentiation चेन रूल बेटा, तो चेन रूल से dy upon dx plus x into y का differentiation, तो देखो क्या हो जाएगा, x को छोड़ेंगे तो dy upon dx plus y को छोड़ेंगे तो x का differentiation वन बराबर शून्य का differentiation शून्य। अब आगे अगला कितना है, y sec x का differentiation sec x into tan x plus sec x dy upon dx plus sec square y, फिर कितना dy upon dx। अब आगे प्लस का x dy upon dx plus का y बराबर शून्य। तो चिंता करने की बात नहीं है मेरे विद्यार्थियों। अब आपको क्या बचा एक सवाल में बताओ। अब इन सारे प्यारे से सवाल में आपको यही करना ना कि जहां dy by D x है पहले उसको ढूंढना है, तो ये देखो फिर यहां पे भी है और यहां पे भी है।
इन सारे सवालों में से dy by dx common लीजिए, बाकी के जो टर्म्स बच रहे हैं फर्स्ट और ये सेकंड, इन दोनों को पक्षांतरित करके दूसरे पद में लेके जाएंगे। अब थोड़ा सा हमें स्पेस चाहिए है कि नहीं, तो जल्दी से पहले इसको तो नोट कर लीजिएगा। अगर इसको आपने नोट कर लिया है तब हम अगले पद पे चलेंगे बेटा, ठीक है ना। तो एक काम करते हैं, इस पूरे सवाल को एक बार और लिख देता हूं मैं। कितना है, by sec x into tan x. अगर आपने इसको लिख लिया तो एक काम करना, यहां से यहां तक मिटा देता हूं मैं, है ना, फिर इसी को ऊपर लेके चला जाऊंगा, चिंता की बात नहीं है। नोट कर लिया बेटा, ओके, स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसी चीज को। अब आगे तो मैं ऊपर वाली लाइंस को मिटा देता हूं, है ना, खुश, ये वाले पद भी मिटा दे रहा हूं। अगर आपने लिख लिया तो बहुत अच्छी बात है। अब आइए, सवाल तो इतने बढ़िया हो जाते हैं ना, क्या बताऊं मैं। अब आइए, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये कॉपी किया हमने, आइए, और इस पूरे टर्म्स को हम कहां ऊपर लेके चले जाएंगे। ये आइए यहां पे, खुश, ये लीजिए। अब जैसे ये सवाल आपको मिला, आप क्या करने वाले, अच्छा ये माइनस नहीं है, ध्यान दीजिएगा, यहां माइनस नहीं है बेटा, ये हमने अंडरलाइन करके समझाया था कि ये कौन सा टर्म्स है। अब ध्यान दीजिए, तो इनमें से क्या करना है, तो ये रहा गया sec dy upon dx, sec x और dy by D x, फिर कितना प्लस का सेक स्क्वायर वाई और dy upon dx, okay, plus का x dy upon dx equal to में by sec x tan x इधर लेके चले जाता हूं, तो माइनस का by sec x into tan x, by इधर आ जाएगा तो माइनस का बाई। अगर आप चाहें तो माइनस का बाई यहां से कॉमन ले लेते हैं, तो बचेगा कितना, sec x into tan x plus का वन। टफ है नहीं। अब यहां से dy upon d x common लेते हैं, तो क्या बच जाएगा बेटा, यहां पे ध्यान दीजिएगा, यहां से sec x बच जाएगा, यहां से sec स्क्वायर x, यहां से x, तो तीनों कॉमन ले लीजिए, sec x प्लस का sec स्क्वायर x प्लस का x। अब अगली बार कुछ नहीं करना है, बहुत ही प्यारा सा सवाल बचेगा, dy upon d x equal to कितना, तो माइनस का बाई, फिर ब्रैकेट में कितना बेटा जी, sec x इंटू कितना tan x प्लस का वन के होल अपॉन में क्या कर दें, ये पूरा उठा के नीचे, तो कितना sec x plus sec square x plus x, तो sec x प्लस का Sec square x, sec square x plus का x। अब आइए, तो क्या आपने देखा कि आपका अवकलन एकदम तैयार है? तो यस, differentiation जो कि आपको चाहिए था dy upon dx। तो विद्यार्थियों dy by dx बराबर माइनस का y sec x into tan x plus का वन के होल अपॉन में sec x plus का sec square x plus का वन आपको मिल गया है। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से चलते हैं हम अगले सवाल की तरफ। जल्दी से नोट कर लो बेटा फटाफट, बड़ा इंपॉर्टेंट सवालों में से एक था ये। प्रश्न क्रमांक 16 के बाद हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 17 की तरफ। देखिए 17 क्या है, ये देखिए, वाह, बाई सेक एक्स प्लस का tan x plus का x square into y equal to zero. कोई बात नहीं, पूरा टर्म्स को उठाइए, कॉपी कर लीजिए। आइए, तो बाई कितना, या दोनों तरफ अवकलन करने पर, दोनों तरफ क्या एक दो तीन पद है ना, चार पद है, जीरो भी को भी, सभी पदों, सभी पदों का अवकलन करने के बाद, अवकलन करने के बाद क्या हो जाएगा बताइए? सभी पदों का अगर आपने अवकलन कर लिया तो क्या हो जाएगा? तो y into sec x plus का tan x plus का x square y equal to zero. अब हम क्या करेंगे, क्या करेंगे, सभी पदों में अवकलन करना था तो सभी पदों में dy upon D x लगाना। क्या करना बेटा, d upon D x लगाना। आइए, तो d upon d x of y sec x, फिर बेटा differentiation ऑफ tan x, अगला differentiation ऑफ मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक्स स्क्वायर बाई, और यहां जीरो है तो इसका भी अवकलन करने पर तो d upon d x of शून्य। अब आगे देखिए, यहां से आपको क्या मिलने वाला है, तो यहां मिलेगा y इंटू सेक एक्स, तो y को छोड़ेंगे, differentiation किस चीज का, सेक एक्स का, अब आगे प्लस का सेक एक्स को छोड़ देंगे तो differentiation है ना किसका, y का, प्लस tan x का differentiation sec square x, tan x का differentiation sec square x plus, अब क्या बच गया, एक्स स्क्वायर को अगर छोड़ देंगे तब differentiation किस चीज का हो जाएगा, y का, तब d upon d x of कितना, y, अब कितना प्लस y को छोड़ देंगे तब differentiation किस चीज का बेटा, एक्स स्क्वायर का, बराबर शून्य। तो बहुत ज्यादा इजी सवाल ऐसे निकाल सकते हैं आप। अब आओ सुनो, सबसे पहले जहां जहां differentiation की जरूरत है जल्दी से लिख दो। तो देखो बाई सेक एक्स का sec x into tan x plus ये कितना विद्यार्थियों, सेक एक्स इंटू, चूंकि कौन सा, तो सेक एक्स का सेक एक्स छोड़ दिया, फिर बाई का differentiation कितना, dy upon d x plus का सेक स्क्वायर बाई सेक स्क्वायर एक्स है, माफ कीजिए, प्लस का कितना विद्यार्थियों, एक्स स्क्वायर के साथ dy upon d x. अब आगे प्लस का बाई इंटू, अब एक्स स्क्वायर का differentiation two x, two x into y, two x y, अब इक्वल टू में शून्य। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, उस बात को ध्यान दीजिएगा। Sec x into dy by d x, अब आगे ये x square dy by d x. अब यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तो भाई साहब dy by D x वाले टर्म्स को एक तरफ ले लो और बाकी पूरे टर्म्स को एक तरफ ले लो, यही बार बार करते हैं। आइए अब देखिए तो कितना बच जाएगा हमारे पास, हमारे पास आ जाएगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों sec x dy upon d x, फिर कितना प्लस का x square dy upon d x बराबर, उठा के इधर ले जाओ minus y sec x tan x, ठीक है, माइनस का सेक स्क्वायर एक्स माइनस का टू एक्स वाई, खत्म। अब क्या ऐसा सवाल था जो यहां से नहीं बन सकता था, पूरा सवाल बन सकता था। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सबसे पहले तो आप यहां तक नोट कर ले ताकि मैं इसको मिटा दूं, फिर मिटाने के बाद हम नीचे वाला सवाल एक स्टेप सॉल्व कर लेंगे। तो जल्दी से एक दो सेकंड का टाइम स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, है ना, ओके, या पॉज कर करके आप क्या करिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। अब मैं चाहता हूं कि ये वाला टर्म्स आप डिलीट कर दिया जाए, शाबाश, बहुत बढ़िया, ये लीजिए, खुश। अगर ये वाले टर्म्स अगर आपको क्लियर हो जाएंगे तब नीचे हमारे पास स्पेस मिल जाएगा। अब ये हम देखेंगे कि स्पेस में क्या बढ़िया काम है, है ना, ओके। अब ये देखिए, ये उठाइए जरा इसको, ये लीजिए, ठीक है, ये उठा करके हमने रख दिया कि भाई साहब ये वाले स्टेप के बाद आपको ऐसा मिलेगा। अब एक काम करता हूं, तो ये जो सवाल था, सवाल के अगले पदों में से एक, अब आगे दोनों में से अगर dy upon D x बाहर ले लिया जाए तो क्या बचेगा बेटा, sec x प्लस का यहां पे एक्स स्क्वायर, यहां कितना, दोनों में से कुछ कॉमन ले सकते हैं क्या, नहीं, सिर्फ माइनस ही बाहर ले सकते हैं ना, तो कोई बात नहीं, माइनस बाहर ले लीजिएगा, तो बाई सेक एक्स इंटू कितना tan x प्लस का कितना सेक स्क्वायर एक्स और कितना प्लस का टू एक्स वाई, ये हमने कॉपी कर लिया। अब अगले बार विद्यार्थियों कितना हो जाएगा, dy upon d x बराबर ऐसा होता है कि देखो ये माइनस का पूरा टर्म्स, तो by sec x into tan x plus का कितना सेक स्क्वायर एक्स प्लस का कितना टू एक्स वाई, कितना बेटा प्लस का टू एक्स वाई।
है ना, ओके, प्लस का कितना टू एक्स वाई। अब आगे अपॉन में क्या हो जाएगा, इसके डिवीजन में क्या आएगा, तो जो dy by D x का मल्टीप्लाई में तो कितना बेटा sec x into sec x plus का x square, sec x plus का एक्स स्क्वायर। तो विद्यार्थियों आपने देखा कितना ही मासूम सा उत्तर आपको फिर से differentiation प्राप्त हुआ है, लेकिन ध्यान दीजिए जो अभी तक नोट्स बनाते रहेंगे उन्हीं विद्यार्थियों को सबसे अच्छा होगा। तो बार बार अभ्यास करते रहिए, नोट्स प्रॉपर बनाते रहिए विद्यार्थियों, जल्दी से कॉपी कर लीजिए इस चीज को, है ना, जल्दी से। फिर सत्रह सोलह के बाद सत्रह हो गया, सत्रह के बाद हम जल्दी से काम करते हैं कितना अट्ठारह वाला सवाल। अब हमारे पास अट्ठारह वाला सवाल क्या आया है, तो एक बार देखिए जरा, tan x plus y plus का tan x minus y equal to कितना वन। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों क्या करेंगे इस सवाल में, कॉपी करिए same to same, tan bracket में बेटा x प्लस वाई प्लस का tan x माइनस का y इक्वल टू कितना वन, पक्का। अब क्या करेंगे, सभी पदों में अवकलन करेंगे, है ना, जल्दी से एक बार नोट करिए, एक मिनट नोट करिए बेटा जल्दी से जरा। तो बेटा जल्दी से अब इसका अवकलन कर दिया जाए, क्या कर दिया जाए, तो d अपॉन डी एक्स दोनों तरफ लेने पर, दोनों तरफ लेने पर क्या हो जाएगा, हाँ जी, तो d अपॉन डी एक्स ऐसा plus d upon d x ऐसा equal to d upon d x one का। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको एक बात पता होगा कि tan x का differentiation क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा sec square x plus y. लेकिन एक बात को और ध्यान रखिए कि ये differentiation of x plus y भी होगा, सही बात है। अब आ गया ये plus tan x minus y, तो tan x minus y का भी differentiation जो कि कितना sec square x minus y होगा, और आगे कितना हो जाएगा, तो आगे हो जाएगा कितना, एक मिनट, हाँ, sec square x minus y और differentiation of x minus y. अब विद्यार्थियों वन का differentiation है जीरो। अब एक मिनट और सुनिएगा, तो sec square x plus y ऐसे ही रहेगा और x प्लस वाई का differentiation x का वन प्लस वाई का dy upon d x, कितना y का dy upon d x. अब आगे प्लस Sec square x minus y, खुश। अब आगे differentiation of x minus y कितना, तो x का differentiation वन माइनस वाई का dy by d x, easy है। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, तो सबसे पहले बेटा जी मल्टीप्लाई कर लीजिए, कितना, हर एक पद में। देखो यहां पे पहला पद दूसरा पद, इसके अंदर भी एक पद और दो पद है, तो उन दोनों पदों को आप क्या करें, मल्टीप्लाई कर लीजिए, उसके बाद बात करेंगे। तो ये लीजिए सेक स्क्वायर एक्स प्लस का वाई बेटा जी, अब वन के साथ मल्टीप्लाई में तो सेम टू सेम प्लस, यही चीज सेक स्क्वायर ब्रैकेट में एक्स प्लस का वाई किसके साथ, dy upon d x के साथ प्लस का, फिर कितना sec square x minus y, sec square कितना एक्स माइनस वाई वन के साथ। अब आगे minus sec square x minus y किसके साथ, dy upon d x के साथ। तो ठीक है, ये लीजिए dy upon d x के साथ बराबर जीरो। अब सबसे प्यारी बात क्या होगी, तो सबसे प्यारी बात तो तब होगी जब थोड़ा सा यहां पे स्पेस मुझे मिलेगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सबसे पहले यहां तक नोट कर लीजिए। अगर आपने यहां तक नोट कर लिया है तब हम क्या करेंगे, इस चीज को उठा के ऊपर लेके जाएंगे और आपके सारे टर्म्स का हम जवाब देंगे। तो जल्दी से कॉपी कर लीजिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों। अगर आपने कॉपी कर लिया तो मैं एक लाइन और मिटाना चाहता हूं। सवाल में कुछ नहीं है, दोनों तरफ आप डिफ्रेंशिएट करो, नॉर्मल differentiation फिर चेन रूल यानी श्रृंखला नियम आप लगाते रहिए। लगाते रहने के बाद आपको एकदम सिंपल सा जो बेसिक कंसेप्ट चलता है ना, वही का वही बेसिक कंसेप्ट हमेशा चलता रहेगा। इसके अलावा क्या होता है differentiation में बताइए, सिर्फ फार्मूला याद होगा, उसके बाद कोई काम नहीं है। ये लीजिए, ये मासूम से सवाल को हमने उठा के यहां रख दिया। वाह, अब आइए, इजी है, बहुत इजी। अब यहां पे कौन कौन सा ऐसा सवाल है देखिएगा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों यहां पे एक हो गया ये dy by D x, आओ एक यहां पे हो गया ये वाला dy upon d x, तो दो चीजें हो गई। अब इन दोनों में से क्या चीज हम कॉमन ले लेंगे, तो इसमें से sec square x plus y, sec square x plus y और dy upon d x, सही है, पहला लिया। दूसरा माइनस का sec square x minus y और फिर कितना बेटा जी dy upon d x, ये दो चीज हमने लिया। और क्या बच गया, उन सबको उठा करके आप कहां ले जाओ, इक्वल के अपोजिट यानी पक्षांतर कर दो। तो सुनो ध्यान से, सबसे पहले ये हो गया सेक स्क्वायर ब्रैकेट में x plus y लेकिन इधर आके माइनस। सेम बेटा ये भी चीज इधर आके माइनस, जो कि सेक स्क्वायर ब्रैकेट में कितना x माइनस वाई। तो देखा आपने कितना इजी सवाल था। अब मैं आपको एक बात बहुत अच्छी और बहुत प्यारी बात बताता हूं, सुनिएगा ध्यान से। दोनों में से dy upon D x हम बाहर ले लेते हैं, dy upon D x बाहर ले लेते हैं, तो यहां क्या बच जाएगा सेक स्क्वायर x प्लस का y, और यहां से कितना बेटा सेक स्क्वायर x माइनस का y। तो बहुत टफ है नहीं, बिल्कुल टफ नहीं है। ओके, इक्वल टू यहां से भी बाहर ले लीजिए sec square x plus y, और फिर कितना प्लस में सेक स्क्वायर, यहां कितना बेटा x माइनस का y। अब क्या बचा, तो पूरे टर्म्स में ये वाले टर्म से यहां डिवाइड कर दीजिए। तो बस क्या है, यहां पे दोनों टर्म्स आपके प्लस में है, और यहां पे हमने एक बात का ध्यान दिया कि यहां पे एक टर्म चूंकि माइनस था तो यहां माइनस आने की वजह से यहां पे माइनस है। अगर दोनों एक जैसे होते तो वाह, आज तो मजा ही आ जाता है, है कि नहीं। अब आगे मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखिएगा, dy upon D x किसके बराबर हो जाएगा, अब minus of sec square x plus y plus का sec square x minus y. आइए इसके अपॉन में ये पूरी चीजें, अब ये पूरी चीजें कितना है sec square x plus y, sec square x plus y minus sec square x minus y. वाह, तो आपका ये differentiation मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको पता हो गया होगा कि कितना प्यारा सा ये differentiation आपको मिला है। ये देखिए, ये हुई ना बात। तो जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिएगा, अपने एकदम सुंदर से नोट्स बुक में सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में लिख लीजिएगा, और ऐसे ही आपका अच्छा एग्जाम आएगा तो आपका भविष्य भी सुंदर होगा जब आपके सुंदर सुंदर मार्क्स आएंगे। तो विद्यार्थियों जल्दी से सवाल नंबर 18 अगर आपने कॉपी कर लिया है तो 18 के बाद कौन सा, 19। अब 19वां सवाल कैसे जल्दी से भी करते हैं, ये लीजिए मिटाएं। हाँ जी, अगर आपने नोट कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है बेटा। अब 18वां के बाद देखिए 19वां में क्या है, x y equal to e की पावर x माइनस वाई है, तो dy by D x ज्ञात करिए। तो जल्दी से सवाल देखो जरा एक बार, एक बार बेटा, सवाल में क्या है, x y equal to e की पावर x माइनस वाई, और हमें differentiation निकालना है, तो चिंता की बात नहीं बेटा। सबसे पहले आप x y, ये जो हमारा सवाल है कितना, x y, प्यार से लिखिए x y equal to e की पावर x माइनस वाई, ऐसा लिख लीजिए। अब आगे जल्दी से क्या करना, दोनों तरफ अवकलन कर दो। तो सबसे पहले लिख लीजिए सर कि दोनों तरफ अवकलन करने पर, दोनों तरफ, दोनों तरफ अवकलन करने पर तो जल्दी से देखिए क्या करेंगे दोनों के अवकलन में। तो सबसे पहले क्या करेगा, इधर भी d अपॉन डी एक्स, वाह, और यहां भी d अपॉन डी एक्स, यहां भी d अपॉन डी एक्स। अब आगे अगले सवाल में क्या मिलेगा, तो मिलेगा आपको x को छोड़ा तो y का differentiation प्लस y को छोड़ा तो x का differentiation, और x का differentiation होता कितना है, वन। चलो अगले स्टेप में लिख देंगे, है कि नहीं, चिंता की बात नहीं। अब आइए, e की पावर में कुछ भी अगर हो तो उसका differentiation, जैसे e की पावर x होता तो e की पावर x, आज हमारे पास e की पावर x माइनस वाई है, देन e की पावर x माइनस वाई, पूरा differentiation. लेकिन x के अलावा कुछ और आ जाए जैसे x माइनस वाई, तो आपको कितना उसका भी अवकलन करना है चेन रूल से, यानी श्रृंखला नियम से। तो differentiation ऑफ कितना, x minus y, differentiation of x minus y. अब आगे x dy upon dx plus का बाई x का differentiation वन, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आगे e की पावर बेटा जी x माइनस वाई, अब आगे देखिएगा क्या हो जाएगा, x का differentiation वन माइनस वाई का dy upon dx। Clear है, एकदम क्लियर है। तो जल्दी से नोट कर लो इसको। अब मैं चाहता हूं कि इस टर्म्स को जल्दी से मल्टीप्लाई कर दे बेटा, तो e की पावर x माइनस वाई का e की power minus x minus y, minus ही माइनस, आगे e की पावर कितना x माइनस वाई, और ये कितना हो जाएगा dy upon dx, dy upon dx। इधर कितना हो जाएगा x dy upon dx plus का y बराबर, बड़ा सिंपल सा पद्दा। अब आगे मैं चाहता हूं यहां से क्या कर दे, तो बेटा सबसे पहले आप भी चाहते होंगे फाइनली में कि dy by dx निकाला जाए, क्योंकि सवाल में ही बोला हुआ है कि dy by dx निकालिए। अगर dy upon dx निकालना है तो पहले dy by dx पहले इकट्ठा कर लिया जाए। तो कहां है, जल्दी से इकट्ठा करो। तो देखो बेटा, एक है मेरे पास यहां पे, एक है मेरे पास यहां पे, ये नहीं इतना ही दूर पे, कहां पे, इतना ही दूर पे, ये देखो, आई शाबाश, दिख गया। अब एक और है यहां पे, तो इस प्यारे से dy by dx वाले टर्म्स को उठा के हम यहां ले आएंगे। तो चलो देखो क्या हो रहा है, जल्दी देखिए, आइए। तो हमारे पास सबसे पहला क्या है, x dy by dx, x dy upon dx, बहुत ही बढ़िया। अब ये उठा करके इधर लेके जाएंगे तो प्लस प्लस e की पावर x माइनस वाई, e की पावर x माइनस वाई, फिर कितना dy अपॉन dx बराबर बराबर e की पावर x माइनस वाई, e की पावर x माइनस वाई। अब आगे प्लस का y उठ के इधर आ जाएगा, माइनस का y हो गया। तो चिंता की बात हुई क्या, कुछ भी नहीं हुई। अब आगे इन दोनों में से dy upon D अगर आप निकाल लीजिएगा, dy upon D x निकाल लीजिएगा, तब क्या बचेगा, x प्लस e की पावर x माइनस वाई बराबर e की पावर x माइनस वाई और ये माइनस का y। अब अगला, इस पूरे टर्म्स का नीचे डिवीजन, तो क्या दिक्कत की बात है, ये लीजिए। तो dy upon D x के साथ यहां अगर छोड़ देते हैं, यहां पे तो कोई टर्म्स की जरूरत है नहीं, इक्वल टू यही लगा देते हैं, तो e की power x minus y minus का y के होल अपॉन में x प्लस e की पावर x माइनस वाई। खुश, वाह अद्भुत। तो बहुत ही अच्छा सवाल हो गया बेटा, तो चिंता की बात नहीं है। तो जल्दी से कॉपी कर लीजिए इस सवाल को, प्रश्न क्रमांक 19 को। अगर प्रश्न क्रमांक 19 आपको सॉल्व हो गया तो हम जल्दी चलेंगे कितना, प्रश्न क्रमांक 20 की तरफ। अब देखिएगा जल्दी कि प्रश्न क्रमांक 20 क्या है, तो जल्दी से देखिए जरा। हाँ ये है, वाह। तो इस सवाल में आप देख रहे हैं यदि cos x की पावर y हो बराबर cos y की पावर x हो तो dy upon dx निकालना है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सबसे पहले आपने इस सवाल में एक बात गेस करी होगी, क्वेश्चन की पावर में क्वेश्चन है। क्या है? क्वेश्चन की पावर में क्वेश्चन है, मतलब इसको कौन सॉल्व करेगा? तो इसको सॉल्व एक ही व्यक्ति कर सकता है, लॉग। लॉग का काम क्या है कि अगर क्वेश्चन की पावर में क्वेश्चन है तो जो पावर वाला क्वेश्चन है उसको आगे मल्टीप्लाई में भेज देगा, बस। तो जल्दी से अगर आपको याद होगा तो क्या है बेटा, अगर लॉग ऐसा है a की पावर में अगर b है तो इसको कैसा चेंज कर देगा, b into log a, b into log a के जैसा। तो विद्यार्थियों आपको कुछ नहीं करना, इस पूरे प्यारे से सवाल में आपको दोनों तरफ पहले लॉग लेके इजी करना है। तो पहले लिखिएगा cos x की पावर y बराबर cos y की पावर x। अब दोनों तरफ लॉग लेने पर, अभी लिख देते हैं, दोनों तरफ प्यारा सा लॉग लेने पर, दोनों तरफ लॉग लेने पर क्या हो जाएगा, तो ये cos x की पावर जो y है बराबर cos y की पावर x है। तो दोनों तरफ अगर हमने लॉग ले लिया बेटा जी, लॉग ले लिया तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा y into log cos x बराबर x into log cos y। Simple. अब दोनों तरफ अवकलन कर दो, क्या कर दो, दोनों तरफ अवकलन। आई देखिए, दोनों तरफ, दोनों तरफ अवकलन करने पर, तो इतना मासूम सा अवकलन कर देंगे, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा, देखिए y log x, y into log x कितना बेटा जी, y into log x, log cos x है, इक्वल टू ये कितना, जो x log cos y है उसके दोनों तरफ क्या कर दीजिएगा आप, अवकलन, यानी कि d अपॉन डी एक्स। वाह सुंदर सा बात। आइए d अपॉन डी एक्स। अब हमें चाहिए यहां के बाद एक छोटा सा स्पेस, तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से आप इसको नोट कर लें। अगर आपने इसको नोट कर लिया तो हम इसको स्टेप को ऊपर लेके जाना चाहेंगे, है ना, तो जल्दी से नोट कर लीजिए फटाफट। ओके, अगर आपने इस चीज को नोट कर लिया है तो मैं क्या करूं, मैं ये पूरे टर्म्स को क्लीन कर लें, शाबाश। अब आगे एक बार फिर से आपको रिपीट करा भी देता हूं। Cos x की पावर y और cos y की पावर x को दोनों का हमने लिखा, दोनों तरफ हमने log लिया। Log अगर जैसे लिया बेटा तो log cos x की पावर y और log cos y की पावर x हो गया। अब y मल्टीप्लाई में तो log cos x, x multiply में log cos y। अगर हमने दोनों तरफ अवकलन कर दिया तब y को छोड़ा तो log cos x और x log cos y, दोनों का differentiation. अब ये कैसे होगा, तो ये हो जाएगा प्रोडक्ट रूल। लेकिन ठीक है, तो अगर यहां तक आपको क्लियर है, चिंता करने की बात नहीं है बेटा। तो जल्दी से आप इसको नोट कर लीजिएगा, है ना। मैं ये टर्म्स थोड़ा सा स्पेस बना दे रहा हूं मैं, और ये स्पेस आप ही के लिए तो बन रहा है, है कि नहीं? ये लीजिए, वाह। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों, ये लास्ट वाला अगर आपको टर्म्स क्लियर है तो बहुत ही अच्छी बात है, है ना। आइए, हमने इस सवाल को एकदम प्यार से नाजों से पाला है और यहां रख दिया हमने। वाह, खुश, देखा। अब आगे देखो हम क्या करेंगे, इसमें क्या करने वाले, differentiation. तो बाई को छोड़ेंगे, differentiation किस चीज का, तो लॉग cos x का, चेन रूल नहीं, प्रोडक्ट रूल। सबसे पहले product rule, first into second. तो बाई को छोड़ेंगे लॉग cos x का differentiation और लॉग cos x को छोड़ देंगे बेटा, तो बाई का differentiation कितना, d y upon d x. तो ऐसा differentiation ऑफ y लिख दिया, प्लस का नहीं, इक्वल टू है। अब आगे x को छोड़ देंगे, x को छोड़ देंगे तब differentiation किस चीज का, लॉग cos y का, लॉग cos y का प्लस का लॉग cos y को छोड़ देंगे तो differentiation बेटा जी x का।
बहुत ही बढ़िया उत्तर जवाब। अब आगे तो पहले differentiation कर लेते हैं। लॉग कॉस एक्स मतलब बेटा वन अपॉन कॉस एक्स और कॉस एक्स का differentiation माइनस साइन एक्स। तो चेन रूल अगर क्लियर है तो चिंता की बात नहीं है। प्लस का log cos x into y का differentiation dy upon dx बराबर x को छोड़ देंगे तो कॉस वाई तो वन अपॉन कॉस वाई और कॉस वाई का differentiation माइनस साइन वाई, लेकिन कॉस वाई का माइनस साइन वाई, लेकिन क्या एक्स है? नहीं, एक्स की जगह पे वाई है बेटा, तो वाई का फिर से अवकलन। तो ध्यान दीजिए वाई का फिर से अवकलन dy upon dx plus, अब देखिए कितना है लॉग कॉस वाई, ये बच गया तो यहां लिख दो लॉग कॉस वाई और एक्स का differentiation वन, खत्म। अब आगे जहां जहां dy by D x है उसको एक जगह करना चाहिए, लेकिन पहले एक बार जरा अच्छे से जमा दें, sine upon cos minus cot x, minus sine upon cos है ना, तो साइन अपॉन कॉस कितना है माइनस टेन एक्स। अब बाई का मल्टीप्लाई है तो माइनस का बाई इंटू टेन एक्स। अब आगे सुनिए प्यार से, प्लस का log cos x into dy by d x, वाह। अब आगे बेटा equal to sine upon cos, लेकिन बाई में है तो यानी sine y upon cos y, tan y कोई दिक्कत नहीं, माइनस है माइनस, ये कितना एक्स है और tan y, tan y dy upon d x minus tan y dy by d x plus का लॉग कॉस वाई। तो क्या बहुत टफ है? नहीं, बिल्कुल भी टफ नहीं है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों आपको एक बात बताना चाहता हूं कि ये टर्म्स आपके लिए, ये वाला भी टर्म्स आपके लिए, दोनों में प्यारा सा हमारा dy by dx छुपा हुआ है, तो सबको उठा के ले आओ एक साइड। अब आइए क्या हो जाएगा, log cos dy upon dx, log cos dy upon dx, ये पूरे टर्म्स को उठा के इधर ले आना, प्लस का x tan y, x tan y dy upon dx, x tan y dy by dx बराबर log cos y, log cos y। अब सुनो ध्यान से, माइनस का बाई टेन एक्स उठ के उधर जाएगा तो प्लस का कितना बेटा बाई टेन एक्स, तो बाई टेन एक्स अब आप इस बात को समझ गए होंगे कि ये सवाल बड़ा इजी हो रहा है बेटा। तो dy by D x जल्दी से कॉमन ले लो तो फटाफट क्या बच जाएगा, log cos x, log cos x, फिर कितना प्लस का x tan y, x tan y बराबर कितना log cos y plus का y tan x। अब आगे अगर ये क्लियर है तो dy by D x कितना, ये पूरा टर्म्स डिवाइड में, हाँ तो अब जगह थोड़ी तो फिर से लगती बनानी पड़ेगी, नहीं कोई बात है, चिंता नहीं करना, है हमारे पास जगह है ना, यहां पे लिख दे रहे हैं। अब यहां पे तो एडजस्ट कर सकते हैं हमारे सारे प्यारे बच्चे। अब आइए, क्या dy by D x बराबर कितना बेटा, dy upon D x बराबर dy upon D x बराबर कितना, log cos y, log cos y, log cos y plus का y tan x, plus का y tan x। आइए अब उसके डिवीजन में log cos x plus x tan y upon में कितना log cos x, log cos x plus का x tan y। बहुत ज्यादा टफ नहीं है। तो मेरे प्यारे बच्चों जल्दी से इस सवाल को नोट कर लीजिएगा, कितना सुंदर सा आपका जवाब आ गया है। हाँ थोड़ा लेंदी है, लेकिन क्या है भाई, बारहवीं कक्षा में हम पहुंच गए, यानी कि सवाल के उत्तर ऐसे ही बढ़िया बढ़िया एकदम मासूम मासूम मिलते रहेंगे। तो मेरे प्यारे बच्चे अब जल्दी से कर लीजिएगा आप इस सवाल को नोट। हम चलने वाले 20 के बाद सवाल नंबर 21 के ऊपर। तो सवाल 20 डिलीट कर दिया जाए, है कि नहीं, जल्दी से नोट कर लीजिए, पीछे वाला स्क्रीन भी कर लीजिएगा आप। आइए अब सवाल नंबर 21 को देखिए क्या कहना चाह रही है। ओहो, x की पावर y प्लस y की पावर x इक्वल टू a की पावर b। तो हमें पता करना है dy by D x का मान। तो सबसे पहले सवाल लिख लो। तो इसमें कुछ ज्यादा तो ऐसा है नहीं, है ना, आप चाहें तो इसको अलग अलग एक पद मान लें, इसको ऐसा मान लें कि लेट x की पावर y बराबर a, y की पावर x बराबर b मान लीजिए, और a की पावर जो b है उसको कोई कांस्टेंट ऐसा c मान लीजिए। अगर आपको इन तीनों का ही अवकलन चाहिए, इन तीनों का अवकलन चाहिए तो चिंता की बात नहीं है। अब आगे क्या करिएगा, समझ गए आप, है ना। अब जैसे ऐसा लिख लीजिए, यानी कि आपको इस सवाल को सबसे पहले लिखना था x की पावर y प्लस y की पावर x बराबर a अपॉन बी। ये पूरे सवाल को हमने सेम टू सेम लिखा। अगर हमें दोनों तरफ d y upon d x चाहिए, इसका मतलब दोनों तरफ अवकलन करने पर, तो दोनों तरफ अवकलन करने पर, अवकलन करने पर क्या मिलता? तो आपको मिलता x की पावर y प्लस y की पावर x बराबर a की पावर b। अब आइए d अपॉन डी एक्स, क्या बात है, d अपॉन डी एक्स और यहां पे भी d अपॉन डी एक्स, खत्म। इसको समीकरण एक बना दिया अपन ने। अब आपको चूंकि differentiation चाहिए तो इसको a मान लो, एक को b मान लो, एक को c मान लो। अब यहां पे लिख लीजिएगा, क्या लिखिएगा मैं बता दे रहा हूं, नीचे का जगह आप चाहें तो छोड़ देंगे, है ना, बाद में लिख लेंगे। खुश, ओके। यहां का जगह differentiation के छोड़ देते हैं। तो x की पावर y बराबर a है, चूंकि x की पावर y बराबर a है, चूंकि a बराबर कितना बेटा, x की पावर y। तो ऐसे सवालों को कैसे सॉल्व करते थे? लॉग से, क्योंकि क्वेश्चन की पावर क्वेश्चन है बेटा। तो लॉग a है ना, इसके बाद पहला के बाद ऐसा दूसरा पॉइंट ऐसा डाल देना, दूसरा पॉइंट ऐसा कि जब माना था इसको तो लॉग a बराबर कितना हो जाएगा बेटा, लॉग ऑफ x की पावर y हो जाएगा। अगली बार ये लॉग a का लॉग a ही रहेगा, बट y मल्टीप्लाई में ऑफ लॉग x हो जाएगा। तो क्या बहुत टफ है? नहीं, कोई टफ नहीं है। अब आगे अगर हम इसी लॉग a का differentiation कर दे बेटा, है ना, y इंटू कितना, लॉग x के रिस्पेक्ट में, रिस्पेक्ट x में, x के रिस्पेक्ट में अगर हमने पूरे सवालों को डिफरेंशिएट कर दिया तब हमारे पास क्या होगा अवकलन, मैं बताता हूं। तो one upon a d a upon d x बराबर बेटा जी बाई को छोड़ेंगे लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स प्लस का लॉग एक्स को छोड़ देंगे बाई का d y upon d x, समझे? तो कोई बात नहीं है, ए की वैल्यू आपको पता होना चाहिए था कितना था, x की पावर y। तो ध्यान दीजिएगा वन अपॉन यहां d upon d x of कितना बताइएगा, x की पावर y, कितना बेटा, x की पावर y लिख दीजिएगा, x की पावर y का differentiation जो भी आपने माना है वो किसके बराबर है, a मल्टीप्लाई में जाएगा, यानी x की पावर y मल्टीप्लाई में जाएगा। अब आगे देखिएगा y अपॉन x प्लस का log x dy upon dx, easy है। अब सुनिएगा, ये differentiation ऑफ कितना बेटा जी, x की पावर y, x की पावर y का differentiation यानी इस टर्म्स का differentiation क्या दिया हुआ है मैं आपको बताता हूं। तो x की power y into y upon x plus का x की power y into log x into dy upon dx, ये इक्वेशन टू हुआ बेटा।
समीकरण दो। अब मैं चाहता हूं समीकरण दो के बाद समीकरण तीन बना लिया जाए। अब कैसे बनाएंगे, तो ये बेचारा बाई की पावर x बचा तो है हमारे पास, तो बाई की पावर x का भी तो differentiation लगे ना। देखो यहाँ पे बाई की पावर x का, तो विद्यार्थियों जल्दी से अब हम यहाँ पे एक स्क्रीन ले लेते हैं, बाई की पावर x बराबर b। तो तीसरा स्टेप, तीसरा स्टेप में तो b बराबर कितना था, बाई की पावर x। चेक कर लें एक बार, b बराबर बाई की पावर x। तो अब आगे log b बराबर सेम क्वेश्चन की पावर क्वेश्चन है तो log तो चाहिए ना सवाल को इजी करने के लिए, तो जल्दी से थोड़ा सवाल लेंदी हो जाएगा बस। Log ऑफ बाई की पावर x बेटा, फिर अगली बार कितना हो जाएगा x log y, अब कितना ये log b बराबर, अब d अपॉन डी एक्स दोनों तरफ लेने पर, ले लो दोनों तरफ, दोनों तरफ लेने पर क्या हो जाएगा, log b बराबर x इंटू लॉग y। अब आगे d upon d x, d upon d x, खुश। अब यहां देखो log b one upon b d b upon d x बराबर x को छोड़ रहे हैं log y का differentiation one upon y, but सुनिए ध्यान से, और y का dy upon d x plus का log y को अगर आपने छोड़ दिया, log y को छोड़ दिया तो x का differentiation वन। अब आगे x upon y dy upon d x plus का log y, b हो जाएगा अगली बार मल्टीप्लाई में, और b की वैल्यू कितनी थी हमारे पास, y अपॉन x। तो आप चाहो तो ऐसा लिख दो आप d upon d x of यहां b, तो b का यहां मल्टीप्लाई और b का यहां मल्टीप्लाई, चाहे वहां मत करो, एक काम करो मल्टीप्लाई यहां कर दो आगे, है ना, तो ज्यादा अच्छा लगेगा। तो ध्यान दीजिएगा, यानी कि d upon d x of किसका बेटा जी, b, b की वैल्यू कितना है, y की पावर x बराबर y की power x into x upon y dy upon d x, कितना dy upon d x plus का ये कितना, y की पावर x, फिर से b की वैल्यू y की पावर x और log y। ये तो ये समीकरण दो के बाद तीन। एक और भाई एक कांस्टेंट टाइप का था, याद करिए, ये देखिए ए की पावर b भी था इधर, ए की पावर b, तो आप लिख लीजिएगा चौथा c बराबर a की पावर b। अच्छा, ये क्वेश्चन की पावर क्वेश्चन नहीं है बेटा, यहां नंबर की पावर नंबर है, क्योंकि a इसमें x लगा है नहीं लगा, y लगा है नहीं लगा, यानी कि इसमें ना x है ना y है, मतलब कोई चर वेरिएबल नहीं है। अगर चर नहीं है मतलब वो अचर है, अचर है मतलब कांस्टेंट है, और कांस्टेंट का differentiation डायरेक्ट जीरो। तो differentiation of differentiation of c बराबर differentiation ऑफ कितना, a की पावर b, मतलब differentiation ऑफ a की पावर जो b रहेगा, कांस्टेंट का differentiation जीरो है कि नहीं। अब ध्यान दीजिएगा, तो क्या ये सवाल, तो एक दो तीन और ये सवाल नंबर चार। अब ये चारों सवाल अगर आपने सॉल्व कर लिए हैं तब आपको चाहिए होगा dy by D x. अब dy by D x कैसे लिखेंगे, अब उसके लिए थोड़ा ज्यादा ही स्पेस चाहिए, तो जल्दी से लिख लेते हैं, हम अगले स्पेस की बात करेंगे बेटा। थोड़ा लेंदी हो गया ये सवाल है ना, बहुत ज्यादा ही। आइए, क्या चाहिए आपको, इसका differentiation के जगह पे इसका, तो बाई वन टू थ्री और फोर, तो चारों से क्या लिखेंगे, समीकरण, समीकरण किस किस से बेटा, एक से, दो से, तीन से और चार से, एवं लिख देता हूं, एवं चार से क्या हो जाएगा उस चीज को देखते हैं। आइए, x अपॉन y, x की पावर y का differentiation, तो x की पावर y का differentiation कितना है, x की power y into y, x की पावर y अपॉन x की power y into y, x की power y into y upon x, पक्का। ये देखो प्लस का x की पावर y log x, plus का x की power y log x into कितना बेटा, dy upon dx। ये पहला उत्तर प्राप्त हुआ समीकरण दो से, पक्का। इसकी जगह अब y की पावर x का differentiation, और इसका तो जीरो है, इसका तो कोई दिक्कत नहीं, इसको लिख भी देता हूं, इसका जीरो है ना, इसका differentiation जीरो। अब आगे प्लस का, जिसका देखना बड़ा जरूरी है, तो इसका जवाब अगर आप देख लें तो इसका जवाब में क्या था, ये देखो y की पावर x का कितना, y की power x into x upon y, y की पावर x इंटू कितना, x अपॉन y, ठीक है। तो y की पावर x इंटू कितना, x अपॉन y प्लस का फिर कितना, y की पावर y की पावर कितना x और समथिंग कितना, तो एक बार देखिएगा y की पावर x, यहां बेटा कहां था, y की power x into log y, log y, अच्छा ध्यान दीजिएगा log y है इंटू में log y, और यहां पे कितना, जीरो। अच्छा एक बात और देख रहे हैं, क्या इसमें dy by D x कहीं नहीं आया है ना, यहां पे dy upon D x कहीं नहीं आएगा। हाँ, y की power x into x upon y, ठीक है, ये लिख दिया अपन ने। इंटू में देखो dy by D x यहां छूट गया, यहां dy by D x था और यहां पे हमने dy by D x नहीं लिखा। तो सबसे पहले जरा इसको dy by D x लिखा जाए, है ना, इंटू में dy upon D x. अगर हमने पूरा सही उतारा है तो उधर वाला differentiation शून्य था, तो उसका चिंता करने का बात नहीं, हमें फाइनली उत्तर क्या चाहिए, dy के अपॉन में dx। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सबसे पहले तो देखो dy by dx कहां है, एक है यहां पे, एक है यहां पे, तो इन दोनों को एक ही जगह रहने दो, बाकी सबको दूसरी जगह भेज दो। लो आइए, तो x की पावर y log x है ना, into dy upon d x plus का y की power x into x upon y dy upon d x equal to कितना, ये उठा के इधर लिया तो y की पावर x इंटू कितना log y, y की पावर x इंटू कितना log y, उठा के इधर भेजो, माइनस का कितना हो जाएगा ये x की पावर y। अच्छा इसको भी उठा के इधर लेके जाओ तो ये भी माइनस हो जाएगा, क्या चिंता की बात है, इसको उठा के जाओ तो x की पावर y, ओके बेटा, इंटू में y अपॉन x। तो अब आपको अगर ये सवाल समझ में आ गया तो बहुत ही मासूम सा सवाल है। यहां से देखो dy by d x common ले लेते हैं बेटा, dy by d x common लीजिए, क्या हो जाएगा x की power y log x plus का यहां कितना y की power x into x upon y equal to कितना हो जाएगा माइनस का y की power x log x log y minus x की power y into y upon x। अब अगली बार क्या होने वाला है, ये पूरा टर्म्स उसके डिवीजन में, बस इसके अलावा कोई काम बचेगा क्या, कोई काम नहीं बचेगा। अब आइए ध्यान दीजिएगा, तो dy upon d x equal to कितना बेटा, माइनस, बाहर अगर लेना चाहो तो ले लो, नहीं तो कोई बात नहीं, माइनस वाई की पावर x log y है ना, यहां कितना बेटा माइनस का x की पावर y इंटू कितना y अपॉन x, सही है। ये पूरे टर्म्स के डिवीजन में क्या आ जाएगा, ये वाला पूरा टर्म्स, यानी x की पावर y, x की power y into log x, okay log x plus y की power x into x upon y। तो आप एक बात बताइए, क्या यह सवाल बहुत ज्यादा टफ है? ईमानदारी से बताइए, क्या यह सवाल बहुत ज्यादा टफ है?
तो ये सवाल लेंदी है, मतलब काफी ज्यादा लेंथ लंबी है इसकी, दो पेज की जगह तीन पेज में आने वाला सवाल है। लेकिन क्या ये टफ है? नहीं ये बेटा, ये टफ नहीं है। ऐसे सवाल आप कर चुके हैं। अगर आप ये ऐसे सवाल कर चुके हैं तो चिंता की कोई बात है क्या? नहीं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपने क्या किया, आप देखिए जरा पिछले स्क्रीन पे, आपने ये मासूम से छोटे से सवाल को एक टर्म्स माना, दूसरा टर्म्स माना, तीसरा टर्म्स माना, एक को ए माना, बी माना, सी माना। तो ए का पहले differentiation कर दिया, उसके बाद हमने क्या करा, बी और सी का differentiation करा और उसकी वैल्यू यहां पे पुट कर दी। और जैसे ही हमने उसकी वैल्यू पुट करी, जहां जहां dy by D x था, एक तरफ हमने कॉमन ले लिया, ये देखिएगा है ना, हमने कॉमन ले लिया था, ये देखो dy by D x इसमें भी था, इसमें भी था, हमने dy by D x यहां कॉमन लिया, हमारा dy by D x का उत्तर प्राप्त हो गया। हाँ, थोड़ा मल्टीप्लाई डिवाइड और कॉमन लेने की टर्म्स तो करना ही था। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिए, हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अब अगला सवाल, इसका पिछला स्क्रीन वो भी क्लियर कर दे रहे हैं, है ना, शाबाश। अब मेन जो स्क्रीन यानी कि तीन पेज के आसपास लगभग ये सवाल बनेगा आपसे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, सवाल नंबर 21 के बाद बारी है सवाल नंबर 22 की। तो जल्दी से देखिएगा सवाल नंबर 22, और यह भी बहुत ही बढ़िया और मासूम सा सवाल दिख रहा है, लेकिन इसमें एक हिंट बताऊंगा, तो जल्दी से हिंट ढूंढो, फटाक से हिंट ढूंढो, मैं अभी करा रहा हूं। तो ये इसमें हिंट क्या है मेरे विद्यार्थियों? तो मेरे प्यारे बच्चों, इसमें हिंट देखो क्या था। तो हिंट बड़ा बढ़िया है। आपका जो differentiation दिया हुआ है ना, इसमें इनको चाहिए कैसा, कितना, cos square A plus Y, कितना, cos square A plus Y. अब सुनिएगा, तो मैं चाहता हूं कि इसमें से x को अकेला कर दें और इसको डिवाइड में कर दें। इसका मतलब चूंकि हमारे पास cos y बराबर x times of cos a plus y है। अब आगे x यहीं रहने दो तो क्या हो जाएगा, ये नीचे डिवाइड में, तो cos y के अपॉन में cos a plus y। तो देखा आपने, बहुत ज्यादा टफ सवाल है क्या? नहीं। अब पूरा सवाल y के टर्म्स में चेंज हो गया, पूरा सवाल y के टर्म्स में चेंज हुआ। तो अब क्या करना है, अगर हम दोनों तरफ differentiation करते but with respect to y, यानी कि दोनों तरफ, दोनों तरफ क्या d अपॉन डी वाई लेने पर, dx नहीं, d अपॉन डी वाई लेने पर। अब देखिएगा, यही तो सवाल का मजा है। X बराबर क्या है इधर, cos y के अपॉन में cos A plus y. अब हम दोनों तरफ डिफरेंशिएट कर देते हैं, तो d upon d y of x, तो d upon d y of कितना बेटा, कॉस वाई के अपॉन में कॉस ए प्लस वाई। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों एक बात बताइएगा, अगला सवाल क्या हो जाएगा, तो dx upon d y, dx upon d y किसके बराबर, तो देखिएगा किसके बराबर हो जाएगा, देखो नीचे वाले का होल स्क्वायर यानी first function upon second function, यानी कि u अपॉन v का फार्मूला। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों देखोगे नीचे कितना हो जाएगा, cos a plus y का whole square, cos a plus y का होल स्क्वायर। अब अगर नीचे वाले का होल स्क्वायर होता है तो क्या होता है, तो cos, cos a plus y को छोड़ देंगे और differentiation हो जाएगा हमारे पास cos y का, माइनस cos y को छोड़ देंगे तो differentiation किसका हो जाएगा बेटा जी, cos a plus y का, cos a plus y का। अब सुनो, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म्स है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्म्स है, तो जल्दी से इसको लिख लीजिएगा, है कि नहीं, जल्दी से लिख लीजिए। अब मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं कि ये सवाल में ऐसा क्या है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बताता हूं, है ना। आइए, अगर आपने इस सवाल को समझ लिया ना तो बहुत ही अच्छा सवाल है, और मैं तो कह रहा हूं इसको आईएमपी डाल दो इंपॉर्टेंट एग्जाम्स के लिए, बड़ा इंपॉर्टेंट सवालों में से एक है बेटा। अब ये देखो dx अपॉन dy, ऐसा कभी नहीं किया था आपने, याद करिए ऐसा कभी नहीं किया था। नॉर्मली सारा विद्यार्थी dy अपॉन dx करता है, यानी differentiation क्या करता है, विथ रिस्पेक्ट टू x करता है, यानी x के सापेक्ष में हम अवकलन करते हैं। लेकिन विद्यार्थियों पहली बार आप क्या कर रहे हैं, आप y के सापेक्ष में अवकलन कर रहे हैं, तो चिंता की बात नहीं है। अब आइए, अब इधर देखिएगा cos square a plus y, अब सुनिएगा cos a plus y, अब cos y का differentiation minus sine y, minus sine y, और y के रिस्पेक्ट में, अच्छा एक बात देखो यहां मिस्टेक हो गया, क्या मिस्टेक हो गया, यहां x लिख दिया मैंने, जबकि यहां y का रिस्पेक्ट था, d अपॉन dy। देखो आदत नहीं रहती ना तो ऐसा हो जाता है, समझ गए, d अपॉन dy था बेटा। अब y का रिस्पेक्ट में y का differentiation वन, अब आओ इधर माइनस का, ये कितना बेटा cos y। अब इधर देखिए cos A plus y का differentiation कितना, माइनस का साइन ए प्लस वाई, और वाई का फिर से differentiation, ए का जीरो और वाई का फिर से कितना वन, तो zero plus one one, one into पूरा टर्म्स वन का मल्टीप्लाई सेम चीज। ओके, अब आगे देखिएगा ये क्या है, तो माइनस और माइनस हो जाएगा बेटा ये प्लस, माइनस और माइनस प्लस, तो प्लस वाले टर्म्स को पहले लिख रहा हूं, इस टर्म्स को पहले लिख रहा हूं। देखो प्लस में sine A plus y, sine A plus y into कितना कॉस वाई, अब ये माइनस लिखा हुआ बेटा, माइनस कितना साइन वाई, और ये कितना cos A plus y, small a plus का वाई। अगर आपने ये चीज लिख लिया है तब नीचे देख लो जरा प्यार से क्या लिखा हुआ है, cos square A plus y. अब सुनिएगा ये किस चीज का फार्मूला है। अगर आपने इस चीज को हिंट को समझ लिया तो देखो साइन ए इंटू साइन इसको बी माने माइनस, तो कितना हो जाएगा साइन बी और कॉस ए। तो बेटा जी ये फार्मूला होता है किस चीज का, साइन ए माइनस बी का। किस चीज का, साइन ए माइनस बी का। अब ए माइनस बी क्या है, ए बराबर क्या माने थे आप, ए प्लस वाई, और बी बराबर कितना हो जाएगा वाई। तो मेरे विद्यार्थियों मैं इस चीज को तो मिटा दे रहा हूं मैं, लेकिन इस चीज को मिटा दे रहा हूं मैं, लेकिन आप इस बात को समझ जाइए कि अगला सवाल किस तरीके से मुड़ने वाला है। तो dx upon dy, dx upon dy किसके बराबर, तो किसके बराबर विद्यार्थियों, तो सुनिएगा साइन ए प्लस वाई और माइनस वाई का अपॉन में कितना, कॉस के स्क्वायर में ए प्लस वाई। तो क्या यह सवाल बहुत टफ था? नहीं, लेकिन अभी सही उत्तर मिला भी नहीं है तो चिंता नहीं करना है, है ना। तो जल्दी इसको आप कॉपी कर लीजिएगा, उसके बाद हम अगले स्टेप पे हम इसका उत्तर लिख देते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, आपको dy by D x किसके बराबर चाहिए, cos square A plus y upon sine A के। तो अभी देखो दो मिनट के अंदर आपको मिल गया। कैसे मिल गया बेटा, तो देखिए साइन ए, साइन ए हो गया, देखो बाई से बाई कैंसिल हो जाएगा, साइन ए अपॉन में cos square A plus y upon में कॉस स्क्वायर ब्रैकेट में ए प्लस वाई। अब सबसे प्यारी चीज आपको बताना चाहता हूं, dx अपॉन dy बराबर साइन ए के अपॉन में सर, dy नीचे है पलट दो, तो देखो आपको क्या चाहिए था, dy के अपॉन में dx, तो देखो बेटा y ऊपर जाएगा x नीचे जाएगा, तो कितना हो जाएगा cos square a plus y के अपॉन में साइन ए। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिएगा, <clears throat> उसका हम अगले सवाल की तरफ चलेंगे, चिंता की बात नहीं है। अच्छा, अगर आपने इसको लिख लिया है तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये वाला टर्म्स मैं मिटाना चाहता हूं, लेकिन एक बार रिव्यू आपको पूरा सवाल का देता हूं। देखो क्या है सवाल, cos y बराबर x cos a plus y था, हमने सिर्फ सवाल को कॉपी पेस्ट करा। अब यहां से हमने x अकेले किया तो ये वाला टर्म्स नीचे डिवाइड में, तो cos y के अपॉन में cos a plus y हो गया। अब आगे अगर दोनों तरफ अवकलन करेंगे तो दोनों तरफ differentiation लेंगे, differentiation की पूरी प्रोसेस है उधर बेटा।
नीचे वाले टर्म्स का होल स्क्वायर यानी cos a plus y को ऊपर लेके जाएंगे तो differentiation cos y का, अब cos y को छोड़ेंगे तो differentiation cos a plus y का, तो cos a plus y same to same रह गया। अब cos y का differentiation sin y लेकिन माइनस में, या माइनस छोटा सा देखो लगा रखा आगे, माइनस cos y का माइनस cos y, अब cos a plus y का minus sin a plus y, a plus y का differentiation जीरो प्लस वन, वन होता है तो वन में इसका मल्टीप्लाई करते तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए हमने यहां पे लिखा भी नहीं। आगे cos square a plus y, अब अगर मैं इसकी बात करूं तो माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा, तो इस टर्म्स को मैंने आगे लिख दिया, फिर minus of cos a plus y sine y को हमने इधर लिख दिया, लेकिन अरेंज करके आगे पीछे मल्टीप्लाई करके, तो देखिएगा sine a cos b sine a ओ ओ देखो फार्मूले में एक गलती देखा, इसलिए बोलते हैं रिवीजन कर लेना चाहिए। क्या साइन ए कॉस बी है, sine A cos B minus sine B cos A, ये काय का फार्मूला है, साइन ए माइनस बी का। तो sine A minus B, A की वैल्यू कितना होता है, A plus Y minus B, B मतलब वाई है। अब फार्मूला में नीचे cos square A plus Y, तो देखो वाई से वाई कट गया, that is the sine A और cos square A plus Y. अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों मैं ये वाली लाइन मिटा दे रहा हूं इधर, ताकि आपको सही उत्तर मिल जाए, है ना। अगर अगर आपने इस चीज को लिख लिया है तब इससे अच्छी कोई बात नहीं हो सकती। तो देखिएगा चूंकि है ना इधर वाला मैंने मिटा दिया, नोट्स बना लीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब क्या है, चूंकि dx upon dy, dx upon dy बराबर फाइनल उत्तर क्या आया है बेटा, तो उत्तर आया है साइन ए के अपॉन में cos square cos square A plus Y. अब आगे इसका मतलब जैसे ही इसको पलटेंगे तो ये वाला भी तो पलट जाएगा, तो dy के अपॉन में हम dx लिखना चाहेंगे तो cos square A plus Y के अपॉन में साइन ए। तो कितना प्यारा सा उत्तर मिला आपको, बहुत अच्छा सा उत्तर मिला, तो चिंता की बात नहीं है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से ये सवाल को नोट कर लीजिए, सवाल नंबर 22 को। बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल मानता हूं मैं, बहुत ही अच्छा सवाल था, हैंडसम सवाल था, एकदम मासूम सा सवाल था। तो सवाल नंबर 23 की तरफ चलें, जल्दी करते हैं, आइए। तो सवाल नंबर 2323 आइए सर, आहा हा, देख रहे हैं क्या है सवाल में, x times of sine A plus Y plus का sine A cos A plus Y बराबर शून्य हो तो सिद्ध करिए कि dy by D x आपका ऐसा होगा। ठीक है, कोई बात नहीं, तो हम देखते हैं सवाल में ऐसा क्या है। तो ध्यान दीजिए बेटा, सबसे पहले आप तो सवाल एक बार नोट कर लो। अगर आपने सवाल नोट कर लिया है तब हम देखेंगे कि x into sine A plus Y है बराबर, हम इस पूरे टर्म्स को उठा करके इक्वल टू किधर ले जाएं तो क्या हो जाएगा बेटा, माइनस का sine A okay cos A plus y. खुश? अब आगे, अब यहां पे देखिएगा आपको dy upon dx चाहिएगा, लेकिन आपको जो बंदा साइन का स्क्वायर में प्लस है, तो ये साइन का स्क्वायर आप हमेशा डिवीजन में लेके जाओ, क्या डिवीजन में। तो ध्यान दीजिएगा माइनस का साइन ए के मल्टीप्लाई में कॉस ए प्लस वाई है, उसके डिवीजन में कितना sine A plus y, sine A plus y. तो एक बात तो ऐसा भी कर सकते हैं कि cos upon sine A plus y और ए प्लस वाई, तो कॉस अपॉन साइन कितना कॉट हो जाएगा, कितना हो जाएगा बेटा कॉट हो जाएगा। तो यहां क्या बचेगा x, तो x बराबर कितना माइनस का साइन ए और कॉट ए प्लस वाई हो गया। अब मेरे प्यारे विद्यार्थियों कॉट एक्स का differentiation किसी को मालूम है क्या? सवाल देखने में जितना डेंजरस लग रहा ना उतना है ही नहीं। तो पहले तो आप देखो dy upon d x के रिस्पेक्ट में बहुत सारे डिफरेंशिएट कर दो, क्या करेंगे dy upon d x, तो ऐसा लिख दीजिए कि d upon dy दोनों तरफ लेने पर, दोनों तरफ d upon dy दोनों तरफ लेने पर, दोनों तरफ लेने पर क्या हो जाएगा d upon dy of d upon dy of x बराबर, सुनो ध्यान से सबसे इंपॉर्टेंट, साइन ए कोई फंक्शन है क्या बेटा? साइन ए एक नंबर है, ए मतलब कोई कांस्टेंट वैल्यू होगी, जैसे मान लो 30 degree, 20 degree, 50 degree, 60 degree, pi by two, pi by three, ऐसा कुछ भी हो सकता है। अगर साइन में हमने pi by two, pi by three जो भी एग्जैक्टली ए की कोई वैल्यू रखी होगी तो हमें उत्तर में भी कोई कांस्टेंट मिल रहा होगा, तो कोई बात नहीं, माइनस साइन ए। आगे differentiation of cot A plus y, बहुत टफ है, एकदम टफ नहीं है। अब सुनो सबसे पहले dx upon dy कितना, dx upon dy बराबर dx upon dy बराबर कितना, माइनस का साइन ए, माइनस का sine A, okay. Differentiation of cot x plus y, अब cot x का differentiation क्या होता है, तो माइनस का कॉसिक स्क्वायर x, याद कर लीजिएगा माइनस का कॉसिक स्क्वायर x, तो माइनस का कॉसिक स्क्वायर x। तो एक बार ध्यान करिएगा बेटा, थोड़ा सा मैं चाहता हूं कि इन सवालों को थोड़ा सा अरेंज कर दिया जाए, है ना, ओके। अब क्या है कि इधर भी हल्का सा अरेंज कर देते हैं, जगह बचाना ना, अरे देश ऐसी छोटी छोटी चीजों से तो चलता है। इसको मिटा देते हैं जरा। अब अरे मिट जाओ भाई, हाँ जी, ये थोड़ी सी जगह हमें अगर मिल जाए तो हम इसको यहां लिख देंगे, है कि नहीं? ये लीजिए, अब हमारे पास देखो जगह ही जगह, क्या दिक्कत है। तो ये सवारे सवाल, प्यारा सा मासूम सा सवाल को हम यहां लेके आ जाते हैं हल्का सा। अब देख लो, देख रहे हो साइंस कितना आगे बढ़ चुका देश में, एकदम बढ़िया सुंदर सा साइन। अब हमारा चूंकि differentiation of cot A plus Y है बेटा, तो माइनस का कॉसिक स्क्वायर ए प्लस का वाई, और साथ ही साथ differentiation में ए प्लस वाई, तो differentiation of A plus Y, A का differentiation जीरो, ये लो ए का differentiation जीरो, अरे ये तो कोई नंबर है ना, कांस्टेंट है, उसका differentiation जीरो। लेकिन क्या ये dx के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट होगा? नहीं, dy के रिस्पेक्ट में। क्यों? क्योंकि हमने dx अपॉन dy कर रखा है। अब देखो y का differentiation y के रिस्पेक्ट में वन बराबर बेटा माइनस और ये minus plus sine A cosec square A plus Y divide में जाएगा। वैसे नहीं, कॉसिक का एक फॉर्मूला भी होता ना, वन अपॉन साइन, तो cosec square one upon sine square, तो कोई बात नहीं। देखो तो sine square A plus Y बेटा, sine square A plus Y. अब देखिएगा इधर इनटू में जीरो प्लस वन यानी कितना, सेम टू सेम चीज, किसके बराबर, dx अपॉन dy के। अब ये dy अपॉन dx अगर कर लें, रेसिप्रोकेट कर दें, तो क्या हो जाएगा बेटा, साइन का स्क्वायर ए प्लस वाई के साथ अपॉन में कितना, साइन ए। तो क्या आपको ऐसा ही differentiation चाहिए था? चेक कर लीजिएगा, यस यही चाहिए था। लेकिन ध्यान दीजिए, सवाल इतना बड़ा देख करके विद्यार्थी एकदम डर जाएंगे कि अरे बाप रे ऐसा सवाल मेरे साथ तो मैंने कभी किया नहीं। तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता रहा हूं दोबारा पूरा सवाल। तो बेटा सबसे पहले सवाल को उठा के इधर ले जाओ, लेके माइनस में हो गया, यहां से सबसे प्रेम से एक्स निकाल लो, सबसे पहले एक्स निकालो, एक्स को अकेला करो, एक्स को अकेला हमने किया तो माइनस का sine A cos A plus Y के अपॉन में साइन ए प्लस वाई। अब देखो ये प्यारा सा ये जो cos upon sine A plus Y दिख रहा, इसको हम क्या लिख सकते हैं, cot cot A plus Y, है ना। अब आगे कॉट ए प्लस वाई लिख दिया तो कॉट ए प्लस वाई, अब भैया दोनों तरफ डी अपॉन डी वाई दोनों तरफ अगर ले लिया तो क्या हो जाएगा, एक्स का डी अपॉन डी वाई यानी वाई के रिस्पेक्ट में एक्स का अवकलन, और यहां कांस्टेंट है साइन है, बाहर ले लो जल्दी। अब कितना बच गया, कॉट ए प्लस वाई, तो कॉट ए प्लस वाई का differentiation फिर से देखो मिस्टेक मिस्टेक, इसलिए दोबारा करना चाहिए, डी अपॉन डी वाई कितना बेटा, डी अपॉन डी वाई। आगे तो कॉसेक स्क्वायर बाई किसका बेटा, कॉट एक्स का। कॉट एक्स का differentiation कितना होता था, कॉसेक स्क्वायर एक्स, तो कॉट ए प्लस वाई का minus cosec square A plus Y, okay minus sign के साथ। आगे ए प्लस वाई का फिर से differentiation, ए का differentiation जीरो, वाई का कितना वन, तो zero plus one one, one into पूरा टर्म सेम टू सेम। अब हमें चाहिए था कितना, dy अपॉन डी एक्स, हमारा उत्तर था dx अपॉन dy में, तो बेटा ऐसा पलट दिया, पलट दिया तो sine square A plus Y के अपॉन में साइन ए। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर आपको ये सवाल समझ में आया तो जल्दी से नोट कर लो, और खास बात इसको इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है बेटा। जल्दी से अगर आपने नोट कर लिया तो हम चलते हैं बेटा अगले सवाल की तरफ। अगला हमारा प्यारा सा सवाल क्या है, sine y equal to x sine of A plus Y. आपको अब तो समझ में आ गया होगा कि इसमें सवाल में हिंट क्या है। लगातार मैं ये सवाल करा रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट सवालों में से है। देख रहे हो sine square A plus Y चाहिए, क्या चाहिए, sine square A plus Y. तो क्या चाहिए हमें इनडायरेक्टली, अगर आपको हिंट लगातार पिछले दो सवालों में समझ में आया होगा तो ये सवाल में भी समझ में आना चाहिए। देखिएगा क्या है, तो बेटा x ऐसे ही अगर रख दें, इस x को अगर हम ऐसे ही रख दें तो क्या हो जाएगा, इस x को अगर अकेला रख दें तो x बराबर कितना विद्यार्थियों, <clears throat> साइन y के अपॉन में साइन ए प्लस वाई हो जाएगा। अब साइन स्क्वायर आपको चाहिए तो चिंता की बात नहीं है, दोनों तरफ d अपॉन डी वाई ले लो, तो d अपॉन डी वाई दोनों तरफ लेने पर, लेने पर, या ये ऐसा लिख दो या ऐसा लिख दो कि दोनों तरफ y के सापेक्ष में अवकलन करने पर, इसके y के सापेक्ष में, और शब्द ही है लिख देना, और या अथवा कितना, दोनों तरफ, दोनों तरफ y के सापेक्ष में, y के सापेक्ष में अवकलन करने पर। तो शब्द का थोड़ा ध्यान रखिएगा, अवकलन करने पर क्या हो जाएगा बेटा जी, तो हो जाएगा x बराबर साइन y के अपॉन में साइन ए प्लस वाई। अब सुनो जरा, दोनों तरफ अवकलन करते हैं तो d अपॉन डी वाई इधर भी और d अपॉन डी वाई इधर भी। तो क्या ये बहुत टफ है? नहीं, ये बिल्कुल टफ नहीं है। अब देखिएगा क्या हो गया, तो dx अपॉन dy बराबर तो एक काम करते हैं, जगह इधर वाला ही यूज कर लेते हैं ना, ठीक है ना। अब आप जल्दी से जरा लिख लो इसको, अगर आपने लिख लिया होगा तो हम उधर वाला जगह यूज कर लेंगे बेटा, ठीक है ना, ओके। तो विद्यार्थियों सवाल देख रहे हो कितना इजी है। यही मैं आपको कह रहा था कि अगर आप बार बार इन्हीं चीजों में लगे रह जाओगे तो दम फटाफट सारा चीज सॉल्व हो जाएगा, है ना, चिंता की बात नहीं है। अब dy by D x बराबर कितना हो जाएगा, समझ गए आप? हाँ जी बोलिए। विद्यार्थियों ये सवाल जो होते हैं ना, ये सवाल बहुत आसान होते हैं। मेन यह है कि आप कितनी इसकी प्रैक्टिस करते हैं। अगर आपने बहुत अच्छी इसकी प्रैक्टिस कर ली तो चिंता की बात नहीं रहती। अब आगे देखिए क्या हो जाएगा नीचे, sine square A plus Y, तो सवाल का स्क्वायर। अब इसको ऊपर लेके जाते हैं, साइन ए प्लस वाई को छोड़ देंगे, तब differentiation किसका, लेकिन किसके रिस्पेक्ट में, बार बार भूल जाते हैं, बाई के रिस्पेक्ट में। किसके रिस्पेक्ट में बेटा, बाई के रिस्पेक्ट में। किसका, d upon d of y of sine y minus sine y को छोड़ देंगे, <clears throat> तब differentiation, लेकिन बाई के रिस्पेक्ट में भूलना नहीं है बार बार, किसका, साइन ए प्लस वाई का, साइन ए प्लस वाई का। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर आपने लिख लिया है तो इससे बढ़िया सुंदर सी बात कोई हो ही नहीं सकती। अब मुझे चाहिए differentiation. अब ये differentiation मेरा विद्यार्थी कैसे लाके देगा, ये तो मेरे विद्यार्थी का ही काम है। अब अगर आपने differentiation कर लिया होगा, है ना, अगर आपने differentiation कर लिया होगा तो इससे सुंदर बात और क्या हो सकती है। तो ध्यान दीजिएगा, जल्दी से ध्यान दीजिएगा बेटा, जल्दी से ध्यान दीजिएगा। क्या है अब अगला, अच्छा ये तो लाना ही है ना हमें, कोई बात नहीं। अब आओ, तो dx अपॉन dy किसके बराबर विद्यार्थियों, नीचे देखो आप, sine square A plus Y के, साइन स्क्वायर ए प्लस वाई के। अब आगे साइन ए प्लस वाई, आगे बाई के रिस्पेक्ट में साइन वाई का differentiation कॉस वाई, बहुत सुंदर, माइनस साइन वाई है बेटा into sine A plus Y का differentiation cos A plus Y. Easy है, बहुत ज्यादा सुंदर बात। एक बहुत प्यारी सी बात बताना चाहता हूं, सुनो ध्यान से। Sine A cos B minus cos B और साइन ए, यह किसका फार्मूला है, तो साइन ए माइनस बी का। अगर आपको नहीं याद है तो कोई बात नहीं, चिंता मत करिए, मैं बता देता हूं। साइन ए क्या होता है ना बेटा, साइन ए माइनस बी का एक फार्मूला होता है, sine A cos B minus cos A और साइन बी, या साइन बी कॉस ए, ऐसा भी लिख सकते हैं आप। क्या साइन बी कॉस ए भी लिख सकते हैं, चिंता की बात नहीं है। Sine B और कॉस ए, एक ही बात है। अब देखो यहां से आपका ये सवाल किस तरीके से दिख रहा है, तो dx, dx के अपॉन में ये जो dy है, dx के अपॉन में dy है, तो sine a plus y okay minus का y अपॉन में साइन स्क्वायर ए प्लस का y हो जाएगा। अगर हम y से y कैंसिल आउट कर दें तो क्या बचेगा बेटा, साइन ए, साइन ए के अपॉन में sine square a plus y, ये किसके बराबर, dx अपॉन dy के। अब आप अपने उत्तर के बड़े करीब हैं, ध्यान दीजिएगा, dy अपॉन dx चाहिए आपको, तो पलट दिया जाए, तो ध्यान दीजिए बेटा, इसलिए dy अपॉन में dx करेंगे तो कितना हो जाएगा, साइन स्क्वायर ब्रैकेट में a प्लस y के अपॉन में कितना, साइन ए। तो चिंता की बात नहीं है, क्या बात है, यहां लिख लीजिएगा। तो मेरे प्यारे बच्चे dy by dx के बराबर sine square a plus y के अपॉन में साइन ए। तो जाइए जल्दी से कॉपी कर लीजिएगा, मजा आ जाएगा बेटा। अब सवाल 24 के बाद सवाल 25, लेकिन पहले 10 सेकेंड आप जल्दी कॉपी कर लो फटाफट, है ना। तब अगला सवाल है क्या, देखो अगला सवाल है 24 के बाद 25, y equal to x sine y बराबर सिद्ध कीजिए dy by dx बराबर y के अपॉन में ऐसा समथिंग। अच्छा देखो इस सवाल को देखते ही मन में आपकी फिर से मचलने लग गया होगा, सर क्या करूं मैं, ये x को अकेला करके साइन y कर दें क्या? कर सकते थे आप, लेकिन क्या जो नीचे जाएगा उसका होल स्क्वायर पूछा है क्या? होल स्क्वायर कहीं पूछा है? नहीं पूछा है, तो चिंता नहीं करना है, डायरेक्ट सॉल्व करो, है ना। अब कैसे डायरेक्ट सॉल्व करेंगे मैं बताता हूं। पूरे सवाल को प्रेम से लिख लो बेटा कि y बराबर x sin y, सिंपल। आगे दोनों तरफ अवकलन करने पर, दोनों तरफ, दोनों तरफ x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, है ना, अवकलन करने पर क्या मिलेगा मैं बता रहा हूं। तो y का differentiation, अच्छा y बराबर, पहले तो इसे लिख दो यार, x sin y, तो थोड़ा प्रेम से लिख देते हैं हम इसको अवकलन करने पर। तो d अपॉन कौन सा बेटा, dx of y, d upon dx of x sin y। आओ तो ये हो जाएगा dy अपॉन dx बराबर कितना बेटा जी, x को छोड़ेंगे तब differentiation किसका, sin y का, प्लस अगर sin y को छोड़ देंगे तो x का differentiation 1।
अब लिख देना है, क्या जा रहा है, अगले स्टेप में तो करना ही है ना, x। अब सुनो, साइन वाई का कॉस वाई, लेकिन वाई का dy by d x plus ये कितना साइन वाई इंटू वन, क्योंकि x का differentiation वन। अब सबसे प्यारी बात सुनिएगा, यहां क्या है dy upon D x, यहां कितना है dy upon D x. अब सुनो, ये उठा करके इधर लाएंगे तो dy के अपॉन में dx उठा करके इधर लेके जाएंगे तो माइनस का x cos y और कितना dy upon dx बराबर साइन वाई। ये साइन वाई आपके आंसर लाने में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल निभाएगा, ध्यान दीजिएगा, सवाल में थोड़ा चेक करते रहिएगा क्या चीज ऐसा खास है, कराएंगे हम तो। दोनों में dy by dx बेटा कॉमन ले लो, आओ क्या बच गया one minus x, one minus x into cos y बराबर साइन वाई। अब सुनिएगा, ये डिवाइड में तो dy upon d x, अच्छा अभी तो अपॉन हटा देते हैं, इक्वल टू ये जो साइन वाई आपने लिखा है ना, इसके अपॉन में कौन, one minus x cos y. यहां तक उत्तर आपको प्राप्त हुआ, आप यहीं तक उत्तर ला पाएंगे। लेकिन जहां पे इंटेलिजेंसी यूज करनी है वो क्या है, क्या ये उत्तर लाना था? चेक करो, नहीं, आपको ऐसा उत्तर लाना था विद्यार्थियों जो कि बाई अपॉन एक्स के टर्म्स में हो, ऊपर साइन वाई नहीं चाहिए। अगर ये साइन वाई नहीं चाहिए जबकि आपका उत्तर साइन वाई में आ गया है, तब क्या करना, तो सवाल में दौड़ो कि ऐसा क्या हिंट छुपा हुआ था जो मैं मिस कर गया। अगर वही हिंट आपको मिल जाए तो मजा आ जाएगा। तो आओ जल्दी से दौड़ो, देखो आइए, हाँ जी, बाई बराबर एक्स साइन वाई, बाई बराबर एक्स साइन वाई। तो देखो यहां से अगर मैं एक्स यहीं छोड़ दूं, या मुझे क्या चाहिए, साइन वाई चाहिए ना ऊपर, ये साइन वाई का कोई मतलब नहीं मेरे लिए, तो साइन वाई यहीं रख दूंगा मैं, तो साइन वाई कितना हो जाएगा, वाई के अपॉन में एक्स जैसा। ये देखो, तो साइन वाई किसके बराबर बताओ, वाई के अपॉन में एक्स के जैसा, वाई के अपॉन में एक्स के जैसा। तो देखो ये वाला साइन वाई की जगह वाई के अपॉन में एक्स जैसा। अब देखो यहां पे रह जाएगा कितना, वाई के अपॉन में एक्स जैसा। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों dy upon dx बराबर हमारा ये प्यारा सा उत्तर क्या मिलेगा, एक्स नीचे मल्टीप्लाई में, तो y के अपॉन में x into one minus x cos y।
तो अगर आपको यह उत्तर समझ में आ गया हो तो बहुत ही अच्छी बात है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों जल्दी से इस उत्तर को नोट कर लीजिएगा। वैसे आज हमने बहुत सारे सवाल कर चुके हैं, अब ध्यान दीजिए, लेकिन ये सारे सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। इस सवाल को भी आप मेरी तरफ से आईएमपी लगा लीजिए, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक, क्योंकि एग्जाम्स में आने वाले सवालों की लिस्ट में यह शामिल हो सकता है। अगर मैं टीचर होता तो जरूर ऐसे सवाल देता जो बच्चों को कहीं ना कहीं रोके, कहीं ना कहीं फंसाए। तो ध्यान दीजिएगा, ये सवाल में छुपा हुआ था कि साइन बाई बराबर हम कितना बाई के अपॉन में एक्स लिख सकते हैं। तो यहां साइन बाई के अपॉन में मैंने कितना बाई अपॉन एक्स लिखा, जो कि आपको उत्तर लाने में सहायक हुआ और परफेक्ट उत्तर आया। नहीं तो आपका उत्तर कहां आता बेटा, आपका उत्तर आता कितना, साइन बाई के अपॉन में one minus x cos y. तो विद्यार्थियों जल्दी से इसको कॉपी कर लीजिएगा। अब वक्त हो चुका है, घड़ी की टिन टिन क्या कह रही है, घड़ी की टिन टिन कह रही है विदा लेने के लिए। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों सच में विदा लेने का वक्त आ गया है। तो अगले सेशन में हम फिर से नए टॉपिक नए सवालों के साथ आपको मिलेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और हमारे बहुत ही अच्छी टीम magnet brains के साथ। तो विद्यार्थियों आपका प्यारा शिक्षक आपसे लेता है विदा और आपको कहता है बाय बाय और टेक केयर।